Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 10th of December 2022. तो गाइस आज है तारीख 10 दिसंबर 2022 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोग को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इसको ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का PDF मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का PDF मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है, कुरिल आइलैंड को काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2019 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, in the context of India which of the following factors are the contributors to reduce the risk of currency crisis. अब देखो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ना, इसके अंदर एक छोटा सा लॉजिक चाहिए और उसके बेसिस पर आप इसको बहुत आराम से सॉल्व कर पाओगे। हिंदी में समझते हैं, भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें तो मान लो यहाँ पर कोई करेंसी क्राइसिस आया। करेंसी क्राइसिस मतलब हिंदी में बोले तो मुद्रा संकट देखने को मिला। तो वो जो करेंसी क्राइसिस है ना, इसका जो जोखिम है इसको कम करने के लिए इन तीनों ही फैक्टर्स में से कौन कौन से फैक्टर हैं जो कि अपना एक बहुत बड़ा योगदान या अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तो यहाँ पर पहला फैक्टर बोलता है foreign currency earnings of India's IT sector. तो ये चीज़ क्या कर सकती है, क्या हमारे करेंसी क्राइसिस के रिस्क को कम कर सकती है। दूसरा फैक्टर बोलता है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को बढ़ाने से ये काम हो जाएगा। तीसरा बोलता है कि जो रेमिटेंसेस हैं, यानी कि बाहर के लोग, बाहर के लोग मतलब इंडिया से जो लोग बाहर गए हैं वो वहाँ से कमाकर इंडिया के अंदर जो पैसा भेज रहे हैं उसको हम लोग रेमिटेंस बोलते हैं। तो जो रेमिटेंसेस हैं फ्रॉम इंडियंस अब्रॉड, ये कहीं ना कहीं करेंसी क्राइसिस के रिस्क को रिड्यूस कर सकता है। तो छोटा सा लॉजिक लगाओ और बताओ इनमें से कौन सा फैक्टर हो सकता है। अभी जो क्वेश्चन है वो समाप्त नहीं हुआ है, नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे। ऑप्शन ए बोलता है one only, option B one and three only, option C two only, या फिर option D one two and three, यानी तीनों के तीनों। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय the way, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ।
थंबनेल में आपने देखा इतना सारा जो गोल्ड है वो दिखाया गया है, उसके पीछे का रीज़न है। रीज़न यहाँ पर यह है कि इंडियन एक्सप्रेस में एक्सप्लेन सेक्शन पर एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है जहाँ पर गोल्ड के इस इंपोर्ट और स्मगलिंग के बारे में चर्चा की जा रही है। हुआ क्या है, चलो मैं आपको विस्तार से इस न्यूज़ को समझाता हूँ। ये न्यूज़ हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। हुआ क्या है कि जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं इन्होंने ऑफिशियल से बोला कि आप यहाँ पर क्या करो, ये पता लगाओ कि अब की बार ना गोल्ड का इंपोर्ट जो है वो तो बढ़ गया है, तो क्या गोल्ड के इंपोर्ट बढ़ने की वजह से स्मगलिंग भी बढ़ी है? तो आप एक सवाल सोच रहे होंगे कि इंपोर्ट और स्मगलिंग में फ़र्क क्या है। इंपोर्ट यहाँ पे हमने लीगल तरीके से सामान को मंगाया, स्मगलिंग के अंदर इलीगल तरीके से जब सामान का मूवमेंट किया जाता है अवैध तरीके से, उसको हम लोग बोलते हैं स्मगलिंग, या फिर हिंदी में तस्करी भी यहाँ पर इसको बोला जाता है। तो इस चीज़ को देखने के लिए यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा ही पिछले साल भी देखने को मिला था और ऐसा अक्सर देखने को मिलता है कि जब जब गोल्ड का इंपोर्ट बढ़ता है, यानी कि सोने का इंपोर्ट बढ़ता है हमारे देश के अंदर, तब तब गोल्ड की स्मगलिंग भी बढ़ती हुई नजर आती है, यानी कि इसकी तस्करी भी होती है। तो इसको लेकर यहाँ पर फाइंड आउट करने के लिए आप कह सकते हो फाइनेंस मिनिस्टर ने इस चीज़ के बारे में मेंशन किया। इस वजह से यहाँ पर गोल्ड इंपोर्ट और स्मगलिंग दोनों ज़्यादा ही न्यूज़ के अंदर आ चुके हैं और इसके बारे में आपको पता भी होना चाहिए। अब डिटेल से मैं आपको और इन्फॉर्मेशन देता हूँ, यानी कि ये तो मैंने आपको न्यूज़ बता दी कि न्यूज़ क्या चल रही है, उसके बेसिस पर आपसे जो सवाल है ना वो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन से पूछा जाएगा और डेफिनेटली ही पूछा जाएगा जैसा हमेशा पूछा जाता है, यानी करंट को स्टैटिक से जो लिंक करना होता है ना, तो जैसे आपने करंट पढ़ा, अब मैं इसका थोड़ा सा स्टैटिक डेटा आपको बताता हूँ। स्टैटिक डेटा में आपको क्या पढ़ना है कि सबसे पहली बात आपको समझना यह है कि कितना गोल्ड भारत के अंदर स्मगल होता है। ये आपको मेंस में भी हेल्प करेगा और प्रीलिम्स में भी हेल्प करेगा। आखिरकार कितना गोल्ड यहाँ पर स्मगल होता है भारत के अंदर, तो इसको लेकर हमारे पास में एक प्योर डेटा है। डेटा कहाँ से लिया है हमने? डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस से। इसका काम भी यही है कि स्मगलिंग वगैरह को यहाँ पर चेकआउट करना। अभी क्या होता है डीआरआई, डिटेल से आगे मैं बताऊंगा। तो डीआरआई के अकॉर्डिंग बात करें तो स्मगलिंग इन इंडिया करके एक रिपोर्ट आई थी 2021-22 की। उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग 833 केजी यानी कि 833 किलोग्राम जो स्मगल्ड गोल्ड था, यानी इलीगल तरीके से यहाँ पर ये जो गोल्ड है इसका मूवमेंट किया गया था। इसका जो कॉस्ट है वो लगभग 500 करोड़ के आसपास था। ये जब्त किया गया था साल 2021-22 के अंदर। तो इस रिपोर्ट ने बताया कि इतना सारा जो गोल्ड है वो स्मगल किया गया था और ये सारा का सारा जो गोल्ड है ये जब्त कर लिया गया है 2021-22 में। तो 2021-22 यानी पिछले साल की चर्चा की जा रही है। और इससे पहले वाला 2020-21 की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे इतनी ज़्यादा स्मगलिंग हुई नहीं, स्मगलिंग के अंदर एक गिरावट देखने को मिली थी। रीज़न रीज़न था कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक। अब पैंडेमिक उस समय चल रहा था, लॉकडाउन्स वगैरह लगे हुए थे, इतना ज़्यादा यहाँ पर कोई मूवमेंट हो नहीं रहा था सामान का। तो यहाँ पे आप देखोगे बहुत सारी फ़्लाइट्स भी कैंसिल हो गई थी, जिसकी चक्कर में जो स्मगलिंग है वो 2020-21 के अंदर काफ़ी ज़्यादा कम हो गई थी। लेकिन 2021-22 के अंदर वो स्मगलिंग वापस से अपने पीक वाले लेवल पर पहुंच चुकी है। फिर बात यहाँ पर बताई जाती है कि लगभग 11 टन से ज़्यादा जो गोल्ड है, जो सोना है, ये जब्त किया गया था 16,555 स्मगलिंग के केसेस में। इतने केस निकल कर आए स्मगलिंग के। होता यहाँ पर यह है ना कि लोग एयरपोर्ट पर छुपा छुपा कर सोने को ले लेकर आने की कोशिश करते हैं इलीगल तरीके से। तो इतने केस यहाँ पर निकल कर आए 16,555 के आसपास, और इतने केसेस का अगर हम लोग टोटल देखें तो 11 टन के आसपास जो सोना है ना वो जब्त कर लिया गया था, पकड़ा गया था। आप कह सकते हो इनकी स्मगलिंग हो रही थी पूरे भारत भर में। अब इतना सारा जो सोना पकड़ा गया, क्या वो एक साल में पकड़ा गया? नहीं, ये आप देखोगे पिछले पाँच सालों के अंदर यहाँ पर ये पूरे के पूरे इतने सारे केसेस निकल कर आए और इतना सारा जो सोना है वो जब्त किया गया। अब उसके बाद बात यह आती है कि स्मगलिंग हमारे देश में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये जो सोने का मैंने आपको डेटा बताया कि इतना इतना पकड़ा गया है, ये तो वो डेटा है जितना जब्त कर लिया गया। अभी तो डेटा इतना सारा बाकी है जहाँ पे स्मगलिंग सक्सेसफुल हो चुकी होगी, जहाँ पे लोग यहाँ पर आप कह सकते हो उसमें सक्सेसफुल हो चुके होंगे इसको इलीगल तरीके से लाने में और स्मगल करने में, है ना। तो जितना सक्सेसफुल हो गया वो तो अलग है, जो पकड़ा गया है हम सिर्फ उसका डेटा यहाँ पर मेंशन कर रहे हैं। तो इस चक्कर में बोला जा रहा है स्मगलिंग जो है वो अपने पीक पर आपको देखने को मिलती है इंडिया के अंदर में। उसके बाद में वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, जो स्मगलिंग है वो आने वाले समय में या 2022 के एंड तक और ज़्यादा बढ़ सकती है, 33% से इंक्रीज़ होती हुई नज़र आ सकती है, क्योंकि इस बार सोने का इंपोर्ट भी बहुत ज़्यादा हुआ है। अभी हमारे पास में एक डेटा आएगा पूरे साल भर का, उस डेटा के बेसिस पर हमारे पास में सारी चीज़ें पता चलेंगी। पिछले 10 सालों के अंदर अगर हम लोग बात करें तो महाराष्ट्र के अंदर सबसे ज़्यादा सोने की स्मगलिंग देखने को मिली है। महाराष्ट्र के बाद में आता है तमिलनाडु, फिर उसके बाद में आता है केरला। अब ये स्मगलिंग हो कहाँ से रही है, मतलब कहाँ से आ रहा है सोना इलीगल तरीके से? तो ये नॉर्थ ईस्ट स्मगलिंग रूट सबसे ज़्यादा फेमस है, यहीं से सबसे ज़्यादा स्मगलिंग की जाती है। इस डीआरआई के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अगर हम लोग बात करें तो जितना भी सोना अभी तक पकड़ा गया है उसमें से 73% जो भी गोल्ड है ना, ये कहाँ से आया है? म्यांमार या बांग्लादेश के रास्ते से निकल कर आया है, यानी कि नॉर्थ ईस्टर्न वाले रीजन से निकल कर आया है, ठीक है ना। इसमें से बताया जा रहा है कि 37% जो सोना है वो सीज़ किया गया साल 2022 के अंदर, वो डायरेक्टली म्यांमार से आया था, और 20% जो सोना सीज़ किया गया वो वेस्ट एशिया से निकल कर आया था। तो ज़्यादातर सोना यहाँ पर इधर म्यांमार और इधर बांग्लादेश से निकल कर आ रहा है। बहुत सारी रिपोर्ट्स का कहना यह है कि ये सोना बेसिकली म्यांमार और बांग्लादेश में आ कहाँ से रहा है? ये आ रहा है चाइना से। चाइना से यहाँ पर ये म्यांमार में पहुँचता है और फिर उसका म्यांमार से इंडिया के अंदर यहाँ पर इसकी स्मगलिंग की जाती है, क्योंकि म्यांमार और चाइना के बॉर्डर पर एक टाउन देखने को मिलता है रुइली मूस। अब रुइली म्यूज़ ये दोनों अलग अलग टाउन्स हैं। जैसे रुइली की बात करें तो ये आपको चाइना के बॉर्डर पर देखने को मिलेगा, म्यूज़ की बात करें तो ये आपको म्यांमार के बॉर्डर पर देखने को मिलेगा। तो ये दोनों एरिया जो है ना, ये आपस में यहीं से काफ़ी ज़्यादा स्मगलिंग की जाती है और म्यांमार में ये सोना पहुंचता है और फिर वो सोना डायरेक्ट यहाँ पर इंडिया के अंदर स्मगल कर लिया जाता है।
अब बात ये करते हैं कि जो इंडिया है वो कितना सोना इंपोर्ट करता है। अभी हमने डिस्कस किया स्मगलिंग कितनी हो रही है, अब बात करते हैं इंपोर्ट कितना हुआ है। तो देखो अगर हम लोग ऑफिशियल डेटा के अकॉर्डिंग बात करें तो जो गोल्ड इंपोर्ट है ये बहुत ज़्यादा है। इस गोल्ड को जब हम इंपोर्ट करते हैं तो डेफिनेटली बहुत सारा पैसा हमारे कंट्री का बाहर भी जाता है। तो आप कह सकते हो कि हमने साल 2021-22 के अंदर लगभग 3.44 लाख करोड़ के आसपास का जो गोल्ड है वो इम्पोर्ट किया था और साल 2020-21 के अंदर ये डेटा केवल और केवल 2.54 लाख करोड़ के आसपास का था। यानी साल 2020-21 के अंदर हमने दो लाख चौपन lakh sorry two lakh fifty two point five four lakh crore के आसपास का जो हमारा जो डेटा है ना ये निकल कर आता है 2020-21 का। इतने रुपए का हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया था और अब 2021-22 के अंदर ये डेटा बढ़कर 3.44 लाख के आसपास पहुँच गया है। तो ये आप लोग देख पाओगे। तो इस बार इंपोर्ट भी बहुत ज़्यादा हुआ है। इंपोर्ट बढ़ता है तो जनरली हम देख पाते हैं स्मगलिंग भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आती है। अब World Gold Council of India के रिकॉर्डिंग बात करें, सॉरी वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया जो है ना ये दुनिया का सेकंड सबसे बड़ा गोल्ड कंज्यूमर है चाइना के बाद में। नंबर वन पर आता है चाइना, चाइना सबसे ज़्यादा गोल्ड कंजम्पशन करता है। उसके बाद में नंबर टू पर आता है भारत। ध्यान रखना ये आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है इस डेटा के बारे में। उसके बाद में अगर हम लोग बात करें तो इंडिया है ना, इंडिया जो सोना इंपोर्ट करता है उसमें ज़्यादातर गोल्ड डोर होती है। जो गोल्ड डोर बार होती है ना, आपने देखा होगा बार जो होती है गोल्ड की बड़ी बड़ी, वो इंपोर्ट करता है। रिफाइंड गोल्ड भी इंपोर्ट करते हैं बट गोल्ड बार भी ज़्यादा इंपोर्ट किया जाता है। अभी जो डोर बार डोर बार होता है ना, ये क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। डोर बार ना क्या होता है, ये प्योर गोल्ड नहीं होता है, ये सेमी प्योर गोल्ड होता है। अब यहाँ पे आप देखोगे इस वाली बार के अंदर लगभग 50 से लेकर 75% के आसपास प्योर गोल्ड होता है। तो होता यह है कि हम लोग इस बिस्किट को या फिर इस मतलब ब्रिक को जो भी बार है इसको हम मंगाते हैं और इसको हम लोग रिफ़ाइन करते हैं। रिफ़ाइन करने के बाद में हम लोग इसमें से प्योर गोल्ड को निकालते हैं, ठीक है ना। तो ये सेमी प्योर देखने को मिलता है, तो ये भी हम लोग काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्ट करते हैं। पिछले पाँच सालों के अंदर जो ये गोल्ड डोर बार है ये सबसे ज़्यादा इंपोर्ट किया गया है। मतलब अगर आप देखो कि पिछले पाँच सालों में अगर कोई पीला मेटल हम लोगों ने पीला मेटल इंपोर्ट किया अपने देश में तो थर्टी परसेंट हमने केवल और केवल ये गोल्ड डोर बार्स को ही इम्पोर्ट किया है। तो ये डेटा यहाँ पर हमारे पास में किसने दिया है, डायरेक्टरेट रेवेन्यू ऑफ इंटेलिजेंस ने। अब बात एग्जैक्टली यही आती है कि डीआरआई क्या होता है, इसको भी समझ लेते हैं क्योंकि एग्जामिनेशन के अंदर इसको लेकर भी सवाल बन सकते हैं। देखो जो डीआरआई है ना, ये इंडिया का एक चीफ एंटी स्मगलिंग इंटेलिजेंस है, यानी कि हमारे देश भर में जितनी भी स्मगलिंग हो रही है, इलीगल तरीके से यहाँ पर तस्करी की जा रही है ना, उसको रोकने का ये काम करता है, इन्वेस्टिगेशन करने का काम करता है, ऑपरेशन एजेंसी भी हम इसको बोलते हैं। ये बॉडी किसके अंडर में काम करती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में काम करती है। अगर हम लोग बात करें तो एग्जैक्टली मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर जो Central Board of Indirect Taxes and Customs है ना, इसके अंडर में यहाँ पर Directorate Revenue of Intelligence work करता है।
और इस बॉडी को हेड किया जाता है एक डायरेक्टर जनरल के थ्रू, ये बात भी यहाँ पे आपने ध्यान में रखनी है। उसके बाद इसका जो मेजर काम है हमारे देश को यहाँ पर बचाना स्मगलिंग से, खासकर जो यहाँ पर हथियारों की स्मगलिंग हो रही है, सोने की स्मगलिंग हो रही है, ड्रग्स की स्मगलिंग हो रही है, जो जाली नोट होते हैं उनकी स्मगलिंग हो रही है, है ना, या कोई एनवायरमेंटल प्रोडक्ट्स हैं उनकी स्मगलिंग हो रही है, उन चीज़ों को यहाँ पर रोकने का ये काम करता है। साथ ही साथ में इसका काम ये भी है कि जो ब्लैक मनी है उसका बढ़ावा ज़्यादा ना हो, कमर्शियल फ्रॉड्स ना हो, वो चीज़ें भी रोकने का यहाँ पे काम करता है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा। तो ये था हमारा ओवरऑल डेटा जो कि आपको बहुत अच्छी तरीके से याद में रखना है, क्योंकि ये अभी सभी न्यूज़पेपर्स के अंदर ऑलरेडी कवर कर लिया गया है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से माफ़ी चाहूँगा कि वीडियो लेट हो रहा है और देखो आज भी यार वीडियो काफ़ी लेट हो जाएगा। मैं आपको मतलब आज दिखाई देता हूँ, <laughs> वैसे मैंने सोचा था कि चलो यार कोई बात नहीं, काफ़ी लोग देखो फिर भी ना समझ नहीं पाते हैं बहुत सारे लोग, क्योंकि मुझे पता है कि उनकी भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम है, तो नीचे कमेंट करके मुझे बताते हैं अपनी अपनी प्रॉब्लम्स की सर थोड़ा वीडियो अपलोड कर दो जल्दी। देखो यार ये न्यूज़पेपर का मतलब जब सुबह हम लोग इस एडिशन को ओपन करते हैं तो मैं तब का ये सीन दिखा रहा हूँ आपको। ये ऊपर आप देख पा रहे होंगे, ये अभी का ही आज का 10 दिसंबर है ना, आज आप ये डेटा देख पा रहे होंगे 10 दिसंबर है, सुबह साढ़े चार बजे की बात है। सुबह साढ़े चार बजे तक ये न्यूज़पेपर नहीं आया है, जबकि एक समय पर साढ़े तीन बजे तीन बीस के आसपास न्यूज़पेपर आ जाया करता था, जैसे मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ। आप देखोगे यहाँ पर ये एडिशन आया ही नहीं है और ये बात की जा रही है 10 दिसंबर की, यानी आज की तारीख का। सुबह साढ़े चार बजे तक अखबार नहीं आया। फिर उसके बाद में मैंने दूसरा एडिशन ट्राई किया तो वो भी अपलोड नहीं हो पाया था। अब उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि साढ़े चार बजे के बाद थोड़ा सा और दस मिनट लग गया, चार चालीस चार पैंतालीस तक न्यूज़पेपर आया। तो आप खुद यहाँ पर इमेजिन करो कि इतने टाइम पर न्यूज़पेपर आ रहा है और मतलब थोड़ा सा लेट आ रहा है। अब लेट आने के बाद में उसको पढ़ना पड़ता है, पढ़ने के साथ साथ देखो पढ़ना मतलब इतना ज़्यादा भारी नहीं है, उसको बहुत आराम से कवर कर लेता हूँ आराम से, मतलब थोड़े समय में उसको मैं पढ़ के निपटा देता हूँ। प्रॉब्लम कहाँ पे आती है? बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करने में, क्योंकि जब तक मैं बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन नहीं लेकर आऊँगा तब तक न्यूज़पेपर पढ़ने का कोई फ़ायदा है ही नहीं, क्योंकि एग्जामिनेशन के लिए आप कुछ भी निकाल नहीं पाओगे, नोट्स तैयार नहीं कर पाओगे, क्योंकि करंट अफेयर के नोट्स जो बनते हैं ना वो करंट अफेयर के नहीं बनते हैं, बेसिकली उसका जो स्टैटिक पार्ट होता है जहाँ से सवाल बने जाते हैं उसको आपने यहाँ पर लिखना होता है। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाता हूँ, उसमें थोड़ा समय लग जाता है। तो आप ये देखो कि चार चालीस तक भी न्यूज़पेपर आ रहा है, तो अभी यहाँ पर ये जो मैंने वीडियो की रिकॉर्डिंग है छः पचास या सात बजे के आसपास मैंने स्टार्टिंग करी है, रिकॉर्डिंग स्टार्ट करा है। अब वो एक घंटा डेढ़ घंटा रिकॉर्डिंग चलने वाली है, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा पॉज होता है, तो यहाँ पर थोड़ा वीडियो लेंदी हो जाता है। तो बेसिकली सात बजे भी स्टार्ट हुआ तो आठ आठ साढ़े आठ बज जाता है रिकॉर्डिंग करते करते, फिर उसको अपलोड करते करते आठ चालीस, ऐसे यहाँ पर थोड़ा सा टाइम हो जाता है। तो यही हो रहा है, पिछले कुछ दिन की कहानी यही है, पिछले कुछ टाइम से तो यही हो रहा है कि न्यूज़पेपर काफ़ी लेट पब्लिश हो रहा है। तो मैंने सोचा आज मैं दिखाई दूँ, तब आप लोग यहाँ पर समझ पाओ अच्छे से इस चीज़ को। नहीं तो फिर अगर मैं जल्दबाजी मचाता हूँ ना, एक घंटे के अंदर अंदर मैं इसको पढ़कर फिर रिकॉर्ड करने की कोशिश करता हूँ, अगर मैं इसको सात बजे साढ़े सात बजे अपलोड करने की कोशिश करता हूँ तो वो इसमें क्वालिटी नहीं रह जाएगी। मतलब जो इन्फॉर्मेशन मैं लेकर आ रहा हूँ आपके साथ में बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन, जैसे अभी हमने स्मगलिंग के बारे में समझा, जो वो आर्टिकल के अंदर कुछ और ही है, आर्टिकल के अंदर सिर्फ थोड़ी सी कहानी है, उसके पीछे का बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पर दिया।
तो वो चीज़ें यहाँ पर कवर नहीं हो पाएंगी फिर, है ना, और फिर उसका कोई फ़ायदा भी नहीं है। तो मैं क्वालिटी के साथ में बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहता, भले ही थोड़ा सा लेट हो जाए वीडियो। तो इसी के चक्कर में वीडियो थोड़ा सा आपको देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पे लेट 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 हो रहा है पिछले कुछ टाइम से। तो थोड़ा सा आप टाइम मैनेज कर लिया करो। मैनेज करने का मतलब है कि अगर आप मॉर्निंग में पहले ये करंट अफेयर का वीडियो देख रहा करते थे तो फिर उसमें आप कुछ और चीज़ कर लिया करो। इसको यहाँ पर अपना थोड़ा दूसरे टाइम में जब आप पढ़ाई कर रहे थे, मतलब जब आप दूसरी चीज़ें पढ़ते हो उसको आप मॉर्निंग में पढ़ लो और इस वाले सेशन को बाद में ऐड कर लो जिनको प्रॉब्लम्स हो रही है, नहीं तो फिर बहुत सारे लोग यहाँ पर इसको हैंड टू हैंड देख लेते हैं, ठीक है ना। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले यार मेक श्योर करना कि वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको आप लोग प्रेस कर दो। एक टारगेट है फाइव के प्लस लाइक्स का जिसको आप लोग अचीव करवा सकते हो। बहुत इंपॉर्टेंट होता है वीडियो को सपोर्ट करना, आपको सपोर्ट करना है और मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट करना है। वहाँ पे जाना, Deepak Yadav Education टाइप करना, ये प्रोफाइल मिलेगा, टेन थाउजेंड से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, आप भी जाकर वहाँ पर कनेक्ट करो। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़, जो भी आपसे सवाल पूछे जाते हैं वीडियो के स्टार्टिंग में, जैसे पूछे गए मैप का क्वेश्चन पूछा गया, प्रीलिम्स का सवाल पूछा गया, उनके आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दिया करो। वहाँ पे भी आपका पार्टिसिपेशन होगा, वहाँ पर भी आप चीज़ों को अच्छे से सीख सीख कर उन चीज़ों को लिखोगे, ठीक है ना। आगे आते हैं। कहने का मतलब है जहाँ से ही मतलब जितना भी फ़ायदा मिल रहा है ना, नीचे डालो पूरे वीडियो को, तो स्टार्टिंग के क्वेश्चन के भी आंसर के मतलब जो आंसर है वो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से दिया करो। नाउ नेक्स्ट पेज पर एक छोटा सा आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है अलग अलग तरीके से, कैसे पूछा जा सकता है वो मैं तरीका आपको बताऊंगा। यहाँ पर आर्टिकल में क्या बताया गया, तीन हिमालयन मेडिसिनल प्लांट्स को अभी आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर एंटर करवा दिया गया है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में यहाँ पर इन प्लांट्स को डाल दिया गया। अब किस किस कैटेगरी में डाला गया है उसको मैं आगे डिटेल से समझाऊंगा। तो तीन पौधे अभी के समय पर चर्चा में, हिमालयन प्लांट्स चर्चा में, उन तीनों का पिक्चर आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे वैसे तो अभी दो पिक्चर दिए गए हैं, एक पिक्चर ये है जिसका नाम है मेजोट्रोपिस पेलिटा, और इधर यहाँ पर आपको ये दूसरा प्लांट देखने को मिलेगा, ये वाला, इसका नाम है डैक्टिलोर्जिया हैटर्गिया। अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल से मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी, परेशान ना हो बिल्कुल भी। अब देखो यहाँ पर ये जो प्लांट्स हैं, कितने प्लांट्स हैं, तीन मेडिसिनल प्लांट्स हैं, बेसिकली हिमालयास प्लांट्स हैं, हिमालय में पाए जाते हैं। अभी इनको आईयूसीएन की रेड लिस्ट में डाला गया। अब आपको पता होगा आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है ना, इसके अंदर अलग अलग कैटेगरीज हैं, जैसे endangered, critically endangered, vulnerable, near threatened, ये सारी कैटेगरीज आती हैं, आपने काफ़ी बार इसके बारे में पढ़ रखा है। तो इन तीनों प्लांट्स को इन्हीं अलग अलग कैटेगरीज में डाला गया। रीज़न क्या है वो भी समझेंगे। पहले नंबर वन प्लांट के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है मेजोट्रोपिस पेलिटा। इसको अभी क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया। क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखने का मतलब है कि इस प्लांट्स की जो प्रजातियां हैं ना, वो लगातार यहाँ पर ख़त्म होती जा रही हैं, इनको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा रहा है। तो आने वाले समय में ये प्रजाति बिल्कुल ख़त्म हो सकती है। इस वजह से इसको बेसिकली एक प्रोटेक्शन देने के बारे में चर्चा की जाती है जब भी हम लोग किसी भी प्रजाति को आईयूसीएन के रेड लिस्ट में डाल देते हैं।
क्लियर हो गई बात। तो ये था नंबर वन प्लांट। दूसरा यहाँ पर है फ्रिटोलेरिया सेरोसा, इसको हमने वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर रखा, अगेन इसकी भी संख्या लगातार कम हो रही है। फिर है डैक्टिलोर डैक्टिलोर्जिया डैक्टिलोरिजा, उसके बाद में हेटेरिया, ये भी यहाँ पर ये तीसरा नाम है, इसको हमने एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है। तो तीनों अलग अलग कैटेगरी हैं। आपसे पूछा जा सकता है डायरेक्टली कैटेगरीज के बारे में सवाल बनते हैं डायरेक्टली, या फिर एक इस तरीके से बन सकता है, इन तीनों के तीनों प्लांट्स के नाम आपको दे दिए जाएंगे, ऑप्शन में पूछा जाएगा ये क्या है, प्लांट है, एनिमल है, क्या चीज़ है, आपसे यहाँ पर इस प्रकार से चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो ध्यान रखना ये हिमालयन मेडिसिनल प्लांट्स हैं, इस बेसिस पर यहाँ पर आपको याद होना चाहिए। अब बात करते हैं कि इनको इस लिस्ट में डाला क्यों गया। जो ये मेजोट्रोपिस है ना, इसको अभी यहाँ पर क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में इसलिए डाला गया क्योंकि ये जो है ना, ये प्लांट की प्रजाति केवल उत्तराखंड में देखने को मिलती है, लेकिन इस स्पीशी को पिछले कुछ समय पर ढेर सारी परेशानियां देखने को मिली हैं। ज़्यादा ये बढ़ नहीं पा रही है, केवल उत्तराखंड के अंदर ही देखने को मिलेगी, है ना। और मतलब कुछ छोटे से एरिया में देखने को मिलेगी, लेकिन वहाँ पर भी आप डिफॉरेस्टेशन देख पाओगे, यानी लगातार पेड़ों की कटाइयाँ हो रही हैं जिसकी वजह से इनको नुकसान पहुँच रहा है, या फिर जंगलों के अंदर आग लगती हुई नजर आई है जिसकी वजह से यहाँ पर ये प्रजातियाँ खत्म हुई हैं। इन प्रजातियों का, इन पेड़ों का बहुत इंपॉर्टेंस है, इनसे बहुत इंपॉर्टेंट ऑयल बनाया जाता है जो ऑयल एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, यानी हमारी जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, दवाई वाली इंडस्ट्री है, उसके अंदर काम करता है। दूसरा वाला जो प्लांट है फ्रिटिलेरिया, जिसके बारे में अभी हम चर्चा करेंगे, तो मैंने आपको बताया इसको हम लोगों ने वल्नरेबल कैटेगरी में रख रखा है। अब इसको वल्नरेबल कैटेगरी में रखने का मतलब क्या है कि देखो इसकी जो रेट है ना वो भी लगातार कम हो रही है, मतलब कि इसकी पॉपुलेशन भी, इसकी संख्या भी लगातार कम होती हुई नजर आएगी। उसके बाद में जो ट्रेड है आज के समय पर, इसका जो व्यापार है उसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है और इलीगल तरीके से व्यापार यहाँ पर बढ़ चुका है, जिसकी वजह से इसको वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर रखा गया। चाइना के अंदर जो ये दूसरी वाली प्रजाति है ना, इस वाली प्रजाति का बहुत अलग अलग तरीके से इस्तेमाल होता है, निमोनिया को ठीक करने के लिए और भी बीमारियों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब जो तीसरी वाली जो प्रजाति आपको देखने को मिलती है डैक्टिलोरेजा, इसके बारे में बात करें तो इसको भी हम लोगों ने एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा हुआ है। अब एंडेंजर्ड कैटेगरी में देखो रखने का मकसद यहाँ पर यह है ना, क्योंकि इन प्लांट्स का भी यहाँ पर लॉस ज़्यादातर हो रहा है, क्योंकि जहाँ पर ये प्लांट्स पाए जाते हैं वहाँ पर आप कह सकते हो इनका जो हैबिटेट है वो ख़त्म हो रहा है। डिफॉरेस्टेशन यानी पेड़ों की कटाई हो गई, क्लाइमेट चेंज यानी कि लगातार गर्मी बढ़ना, वो भी इनके लिए नुकसानदायक देखने को मिल रहा है। उसके बाद में इन वाले प्लांट्स का, लास्ट वाले प्लांट की बात करें तो इनका आयुर्वेदा के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, बुखार को ठीक करने के लिए, कफ को ठीक करने के लिए, पेट का दर्द को ठीक करने के लिए यहाँ पर इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो इनको अभी हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई गई है इस आईयूसीएन रेड लिस्ट के थ्रू। ये बात आपको क्लियर हो गई, समझ में आ गई सारी बातें, नाम ज़रूर ध्यान रखना। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग GS paper number two international relation से रिलेट कर पाओगे। अब बेसिकली इकोनॉमी से भी इसको लिंक किया जा सकता है। इंडिया और चाइना के व्यापार के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। इंडिया और चाइना का जो व्यापार है इसमें जो ट्रेड डेफिसिट है वो बेसिकली 51.5 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया है। मतलब इतना तो केवल भारत को घाटा ही हो रहा है। ट्रेड डेफिसिट की बात करें, ट्रेड डेफिसिट मतलब क्या होता है, घाटा। घाटा मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूँ। ट्रेड डेफिसिट कब होता है? ट्रेड डेफिसिट वो कंडीशन होती है कि जब आपके देश से जो इम्पोर्ट है ना वो तो बढ़ जाएगा और जो एक्सपोर्ट है वो यहाँ पर कम हो जाएगा। और आपको पता होगा इंपोर्ट बढ़ेगा तो मतलब आपकी कंट्री का जो भी यहाँ पर करेंसी है वो बाहर जाएगी, और एक्सपोर्ट यहाँ पर कम होगा तो मतलब आपका जो रेवेन्यू है ना, क्योंकि एक्सपोर्ट अगर आप करते, एक्सपोर्ट कर कर पैसा कमा रहे हो अपने सामान को बेचकर, तो एक्सपोर्ट अगर कम हो रहा है तो यहाँ पर रेवेन्यू कम होता हुआ नजर आएगा। तो आपने खरीद ज़्यादा लिया सामान और बेचा कम, तो यहाँ पर हमारा पैसा ढेर सारा बाहर चले जाता है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं ट्रेड डेफिसिट, ठीक है ना। तो इंपोर्ट ज़्यादा हो गया, एक्सपोर्ट कम हो गया, इसका मतलब होता है ट्रेड डेफिसिट। यही यहाँ पर इंडिया चाइना के बीच में देखने को मिलता है। भारत ना चाइना से इंपोर्ट तो बहुत ज़्यादा करता है और एक्सपोर्ट बहुत कम करता है, इसी को हम लोग बोलते हैं ट्रेड डेफिसिट। तो ये जो ट्रेड डेफिसिट है इंडिया चाइना के बीच में, ये अप्रैल अक्टूबर के बीच तक अब की बार 51 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया है। मतलब 51 बिलियन डॉलर का जो गैप है ये आपको देखने को मिलेगा। इतना घाटा अभी के समय पर चल रहा है, ठीक है ना। इनफैक्ट 2021-22 के अकॉर्डिंग अगर आप बात करोगे तो 2021-22 के अंदर जो ये ट्रेड डेफिसिट है ये काफ़ी बढ़ गया था, क्योंकि इन कंट्रीज़ के बीच में व्यापार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इंडिया चाइना के बीच में पिछले तीन सालों का व्यापार का डेटा देखोगे तो लगातार व्यापार ऊंचे स्तर पर जा रहा है। दो हज़ार बीस इक्कीस के अंदर जो व्यापार है वो 44.03 बिलियन डॉलर्स का हुआ, फिर मतलब इतना घाटा हुआ। फिर उसके बाद इतना हमें घाटा हुआ था 2020-21 के अंदर में, कितना 44.3 बिलियन डॉलर्स का। फिर उसके बाद में आप देखोगे 2020-21 के अंदर जो ये घाटा है, सॉरी 2021-22 के अंदर ये घाटा 73.31 बिलियन डॉलर्स का पहुंच गया। तो आप इमेजिन करो कि जो ये डेफिसिट है ना ये लगातार हर साल इंक्रीज हो रहा है। क्यों? क्योंकि हर साल इंडिया और चाइना का जो व्यापार है वो भी इंक्रीज हो रहा है। ये जो डेफिसिट है ये पहले के एक समय पर बहुत कम हुआ करता था। अगर आप 2014-15 में भी देखोगे ना तो ये जो डेफिसिट है, ये जो घाटा है बहुत कम हुआ करता था। आज के समय पर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, क्योंकि आज के समय पर हम लोग जो व्यापार है ना वो बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। अब व्यापार किस लेवल पर किया जा रहा है इंडिया चाइना के बीच में, उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डेटा है जो कि आपके साथ में मैं शेयर करूंगा। इनफैक्ट ये जो न्यूज़ है ये अभी रिसेंटली न्यूज़ में भी थी। क्यों हाल ही में ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि साल 2021 का डेटा हमारे पास में निकल कर आया था। जो पूरा साल 2021 है, इस पूरे साल 2021 में भारत और चाइना का जो व्यापार हुआ था ना वो 125 बिलियन डॉलर्स को क्रॉस कर चुका था। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि 100 बिलियन से डॉलर से ज़्यादा व्यापार किया इंडिया चाइना ने।
साल 2021 में। अब साल 2022 का जो पूरे साल का डेटा है ये हमें जनवरी में मिलेगा साल 2023, मतलब कि अगले महीने यानी 2023 में आपको वो डेटा मिल जाएगा। तो भारत का व्यापार चाइना के साथ में 2021 में 125 बिलियन डॉलर को क्रॉस कर चुका था। लेकिन पता है इसमें सबसे प्रॉब्लम वाली चीज़ क्या थी? इसमें घाटा इंडिया का ही था बहुत बड़ा, क्योंकि हम लोगों ने ज़्यादातर सामान यहाँ पर इंपोर्ट ही किया था, एक्सपोर्ट हम लोगों ने बहुत ज़्यादा कम किया था। ये तब की बात कर रहा हूँ जब दोनों कंट्रीज़ के बीच में रिलेशंस काफ़ी ख़राब हो गए थे, क्योंकि आपको पता होगा जो L A C line of actual control, वहाँ पर दोनों कंट्रीज़ के ट्रूप्स के बीच में भी यहाँ पर एक झड़प हो गई थी, जिसको लेकर काफ़ी सारे इश्यूज़ हो गए थे। उसके बावजूद जो व्यापार है वो काफ़ी बढ़ता रहा। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको पता होने चाहिए। इंडिया जो है ना एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर देखने को मिलेगा टुवर्ड्स चाइना। अब एक्सपोर्टर है, भारत कुछ एक्सपोर्ट करता है सामान, लेकिन एक्सपोर्टर से बड़ा इम्पोर्टर है, इम्पोर्ट करते हैं हम लोग सामान। अब एक्सपोर्ट क्या क्या करते हैं तो देखो हम लोग यहाँ पर आयरन ओर हो गया, कॉटन हो गया, कुछ और रॉ मटेरियल्स हो गए, इन सब चीज़ों को हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं चाइना के अंदर में। इंपोर्ट क्या करते हैं तो इंपोर्ट काफ़ी सारी चीज़ें की जाती हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल सामान हो गया, मशीनरी हो गई, उसके बाद में एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स यानी दवाइयों को बनाने का जो भी रॉ मटेरियल है वो हम लोग यहाँ पर परचेज़ कर रहे हैं। उसके बाद में मेडिकल सप्लाईज हो गई, उसके बाद में पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हो गए, है ना, पीपीई किट्स जो हो गई कोविड के समय पर, ये बहुत सारी हम लोगों ने परचेज़ करी थी। तो इंडिया ने ये ढेर सारा सामान यहाँ पर 2021 में चाइना से इंपोर्ट किया था। दोनों देशों के बीच में जो बायलैटरल ट्रेड है, जो व्यापार है, वो पिछले साल 43% से ग्रो होता हुआ नजर आया था। 43% से व्यापार दोनों कंट्रीज़ के बीच में ग्रो हुआ। इतना तेज़ी से व्यापार किसी भी देश के बीच में ग्रो नहीं हुआ। इनफैक्ट चाइना के जो टॉप तीन ट्रेडर हैं, यानी कि चाइना के साथ में जो तीन लोग हैं जो कि सबसे ज़्यादा व्यापार करते हैं, वो तीनों टॉप पर जो है वो कौन-कौन है? चाइना पहली बात आसियान के साथ में सबसे ज़्यादा व्यापार करता है और 2021 में चाइना ने आसियान के साथ में व्यापार किया था। और चाइना ने आसियान के साथ में जो व्यापार किया था ना, इसमें 28% की ग्रोथ देखने को मिली थी 2021 में। फिर चाइना ने यूरोपियन यूनियन के साथ में जो व्यापार किया था वहाँ पर 27% की ग्रोथ थी। फिर चाइना ने अमेरिका के साथ में जो व्यापार किया था वहाँ पर अगेन 28% की ग्रोथ थी। तो आपको क्यों ये आप सोचोगे कि ये मैं क्यों बता रहा हूँ, ये इसलिए बता रहा हूँ कि चाइना के ये टॉप थ्री ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं जिनके साथ में जो ग्रोथ है 27-28% तक अटकी हुई थी। लेकिन भारत एक ऐसी कंट्री था जिसका जो व्यापार है चाइना के साथ में वो 43% से ग्रो हुआ था, 43% से ग्रो हुआ था। ये यहाँ पर आपको देखने की बात मिलती है, ठीक है ना। तो व्यापार पिछले कुछ समय पे काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज़ हुआ, ये बात आपको क्लियर हो गई। ये हमने व्यापार के बारे में डिस्कशन किया। अब बात करते हैं घाटे के बारे में, ट्रेड डेफिसिट के बारे में। तो डेफिसिट के मामले में आप देखोगे तो डेफिसिट भी लगातार ग्रो हो रहा है। साल 2021 में जो इंडिया का ट्रेड डेफिसिट है वो sixty three sorry sixty nine point three eight billion dollar का पहुंचा। मतलब मैंने आपको समझा दिया कि हम लोगों ने एक्सपोर्ट जो है ना वो कम किया और इंपोर्ट ज़्यादा किया। इसके बीच का डिफरेंस निकालोगे यानी कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट माइनस कर दोगे तो जो निकल कर आएगा वो बेसिकली यहाँ पर हमारा घाटा निकलेगा। और ये जो ट्रेड डेफिसिट है बेसिकली वो 69.38 बिलियन डॉलर्स का था साल 2021 के अंदर में। क्यों? क्योंकि इंडिया ने चाइना से ढेर सारा सामान जो है वो अभी के समय पर इम्पोर्ट कर लिया था।
बात क्लियर हो गई। अब देखो हम चीज़ों को समझ रहे हैं धीरे धीरे, और समझते हुए हम लोग क्या कर रहे हैं, चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी को कम कर रहे हैं। तो आप कहोगे वो कैसे कम कर रहे हैं, तो उसके लिए हमने काफ़ी सारे कदम उठाए। जैसे कि हमने क्या किया, चाइनीज़ ऐप्स को बैन किया, जो चाइना के एप्लीकेशन चल रहे थे, टिकटॉक था और भी बहुत सारे ऐप्स थे, उन सबको इंडिया के अंदर बैन कर दिया गया। दूसरा आपको देखने को मिलेगा कि जो चाइना का इन्वेस्टमेंट है हमारे यहाँ पर अलग अलग सेक्टर्स के अंदर, उसके ऊपर थोड़ी हमने निगरानी बढ़ा दी है। चाइना को हमने फाइव जी ट्रायल से बाहर ही कर दिया। फाइव जी ट्रायल के अंदर चाइना आने की बात कर रहा था, हमने इसको लिया ही नहीं साथ में, तो यहाँ से अपने व्यापार से बाहर निकाल दिया। फिर उसके बाद में हमारी सरकार ने रिसेंटली क्या किया है ना, इन्होंने ये बोला कि बाहर से, यानी कि जो खासकर हमारे पड़ोसी देश हैं, जैसे बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, पाकिस्तान हो गया, उसके बाद में यहाँ पर आपको चाइना देखने को मिलेगा, भूटान देखने को मिलेगा, नेपाल देखने को मिलेगा, ये जो कंट्रीज़ है ना, इन कंट्रीज से अगर भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट आता है ना, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आता है, तो उस इन्वेस्टमेंट से पहले यहाँ पर एक अप्रूवल लेना होगा, एक प्रायर अप्रूवल चाहिए होगा। यानी बाहर से कोई निवेश करना चाहता है तो उसको एक परमिशन चाहिए होगी। इस प्रकार से हम लोगों ने एक चीज़ लेकर आए थे, हमारी सरकार लेकर आई थी। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि हम चाइना का जो एफडीआई है, चाइना का जो बाहर से इन्वेस्टमेंट है, वो हम अपने कंट्री के अंदर रोक सकेंगे, ठीक है ना, क्योंकि वो परमिशन लेगा, अप्रूवल लेगा, तो उसको यहाँ पे मना कर दिया जाएगा। तो ये बात आपको ध्यान में देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ें किसके ऊपर लागू की गई थी, केवल और केवल भारत के पड़ोसी देशों में, जो कि यहाँ पे भारत के साथ में बाउंड्रीज़ को शेयर करते हैं। अब उसके बाद में एक और कदम उठाया गया, to cut import dependency on China, यानी कि इस डिपेंडेंसी को चाइना के ऊपर से ख़त्म करने के लिए हमने ये कदम उठाया कि जो एपीआई है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया साल 2021 में जो ये एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स है ना, ये भी भारत ने भरपूर मात्रा में इंपोर्ट किया है। लेकिन अब भारत ने ये करा कि हम लोग इस पर्टिकुलर सेक्टर में खुद से इसके लिए अलग अलग स्कीम्स लेकर आ चुके हैं। हम लोग क्या करेंगे, इन एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स को खुद यहाँ पर बनाएंगे, और क्योंकि ये दवाइयों के अंदर इस्तेमाल किया जाता है तो इसको हम लोग खुद बनाएंगे। इसके लिए यहाँ पे अलग से पैसा अनाउंस कर दिया गया था तेरह हज़ार सात सौ साठ करोड़ रुपये, ताकि हम अपने कंट्री का जो खुद का मेडिसिन, यानी जो ड्रग्स सेक्टर है ना, मेडिसिन सेक्टर है, मेडिसिनल डिवाइस सेक्टर है, इन सब चीज़ों को हम लोग खुद से इंक्रीज़ कर सकें, ठीक है ना। तो इस चीज़ के ऊपर फोकस किया जा रहा है, जिससे यहाँ पर चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी थोड़ी सी कम हो रही है। फिर साल 2020 की अगर हम लोग बात करें तो ministry of commerce and industry ने लगभग 12 और ऐसे सेक्टर्स देख लिए हैं जहां पर हम लोग फोकस कर रहे हैं कि उन सेक्टर्स को हम अपने देश में खुद ग्रो करेंगे, हम चाइना के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। वो सेक्टर्स कौन कौन से हैं, जैसे फूड प्रोसेसिंग हो गया, ऑर्गेनिक फार्मिंग हो गया, iron, aluminium, copper, agrochemical, electronics, machinery, furniture, leather, shoes, auto parts, textile, ये सारे अलग अलग सेक्टर्स हैं जहाँ से जहाँ पे हम लोग चाइना के ऊपर डिपेंड हुआ करते थे, बट अब इन सेक्टर्स को हम खुद के कंट्री के अंदर खुद से यहाँ पर इसको डेवलप कर रहे हैं, ठीक है ना। उसके पीछे का रीज़न है, मतलब चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी हम ख़त्म नहीं करते, लेकिन ख़त्म करने के पीछे का कारण है। कारण यहाँ पर यह है कि अभी इंडिया चाइना के रिलेशंस बहुत ज़्यादा निचले लेवल पर देखने को मिलेंगे, बहुत ज़्यादा डाउन लेवल पर देखने को मिलेंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा साल 2020 के अंदर मई के महीने में इंडिया चाइना के बीच में एक स्टैंड ऑफ हो गया था।
लद्दाख वाले रीजन में, खासकर जो पैंगोंग सो लेक आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पर जो हमारे जवान थे और जो चाइना के सोल्जर्स थे, इनके बीच में भी यहाँ पर एक झड़प हो गई थी, जिसके बेसिस पर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था दोनों ही कंट्रीज़ को। और अभी तक आप लोग यहाँ पर देखोगे ना तो काफ़ी सारे लोगों को डिप्लॉय कर दिया गया, हज़ारों की कगार में वहाँ पर टेंट चले गए थे। हम लोगों ने बहुत सारे सोल्जर्स को बॉर्डर पर भेज दिया, चाइना ने बहुत सारे सोल्जर्स को बॉर्डर पर भेज दिया, तो आमने सामने यहाँ पर खड़े हुए थे, जिसकी वजह से जो रिलेशंस है ना वो बहुत ज़्यादा ख़राब होते हुए चले गए। फिर उसके बाद में चाइना की कुछ इस प्रकार से हरकतें हैं। हरकतें क्या हैं, चाइना ने क्या किया, जो अरुणाचल प्रदेश है जो कि भारत का हिस्सा है, इसकी कुछ जगहों के जो नाम है वो बदल दिए, बदल के चाइना के मतलब चाइना अपने हिसाब से उसके नाम रखने लगा। तो चाइना दिखा रहा था वो जो है हमारी टेरिटरी है, चाइना कुछ इस प्रकार से वो क्लेम करने की कोशिश कर रहा था, जिसके रिस्पॉन्स ने भारत में इसकी निंदा करी और निंदा करते हुए बोला कि देखो नाम बदल से बदलने से कुछ नहीं होता, ये पार्ट जो है ना ये अरुणाचल प्रदेश का था, है और आगे भी रहेगा, और अरुणाचल प्रदेश बेसिकली इंडिया का ही देखने को मिलता है। फिर उसके बाद में एक और इशू देखने को मिलता है दोनों के रिलेशंस में, वो है पैंगोंग से लेक को लेकर ब्रिज। आपको पता होगा जो ये पैंगोंग सो लेक है, ये जो झील है जो लद्दाख में आपको देखने को मिलती है, तो इस झील पर एक पुल, एक ब्रिज बनाया गया है चाइना की साइड से, ताकि चाइना जो है इंडिया तक जल्दी पहुंच सके, ठीक है ना। तो उसके लिए यहाँ पर बीच में एक ब्रिज बनाया गया जो कि अगेन कहीं ना कहीं इंडिया चाइना के रिलेशंस के बीच में और ज़्यादा फूट डालता है। बात क्लियर हो गई। तो ये मैंने आपको इंडिया चाइना के रिलेशंस बताए, इन ख़राब रिलेशंस की वजह से कैसे हम लोग व्यापार के ऊपर कंट्रोल कर रहे हैं वो समझाया, व्यापार किस लेवल पर अभी के समय पर चल रहा है वो भी मैंने आपको समझाया। तो आर्टिकल इतना छोटा सा था, लेकिन इस आर्टिकल से कितना रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन निकला है जो कि मेंस में आपको बहुत हेल्प करेगा, ठीक है ना। मेंस के लिए उन डेटा को, खासकर जो रिलेशंस है, मतलब व्यापार कितना कितना हो रहा है, कितना कितना, वो डेटा याद मत रखना, लेकिन हम लोग डिपेंडेंसी को किस प्रकार से कम कर रहे हैं और प्लस क्यों कम कर रहे हैं, इन कंट्रीज़ के रिलेशंस में इश्यूज़ क्या हैं, ये ज़रूर ध्यान रखना। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है, एक बीजेपी मेंबर हैं, इन्होंने क्या किया, प्राइवेट मेंबर बिल को लेकर आए। प्राइवेट मेंबर बिल को यहाँ पर लेकर आए, किस चीज़ को, किस ये जो बिल है किस चीज़ को लेकर लेकर आया गया था, यूसीसी को लाने के लिए, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किया जाए, इसको लेकर एक प्राइवेट बिल लेकर आया गया। लेकिन हुआ क्या, जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं उन्होंने यहाँ पर इस प्राइवेट बिल को लेकर बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किया, या फिर आप कह सकते हो अपना बहुत ज़्यादा अपोजिशन दिखाया, ठीक है ना। अब जो ये प्राइवेट मेंबर बिल है इसको ज़रूरत है कि ये इसको सरकार का सपोर्ट मिले और जाकर ये पार्लियामेंट के अंदर पास हो, इसको ये यहाँ पर एक ज़रूरत देखने को मिलती है। लेकिन जैसे यहाँ पर ये प्राइवेट मेंबर बिल लेकर आया जाता है ना, तो इसको लेकर बहुत ज़्यादा कंसर्न देखने को मिलता है। जो अपोजिशन पार्टीज़ है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर आप कह सकते हो प्रोटेस्ट करती हुई नज़र आती है। अब हुआ क्या कि देखो बीजेपी के एक मेंबर हैं जो कि यहाँ पे क्या करते हैं, इनका कहना यह है कि हमें यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर आना चाहिए, ठीक है ना, यूनिफॉर्म सिविल कोड को इम्प्लीमेंट करना चाहिए। क्या होता है यूनिफॉर्म सिविल कोड, अभी मैं आपको समझाऊंगा। तो इस चीज़ को यहाँ पर इम्प्लीमेंट करनी चाहिए देश भर में। इसके लिए यहाँ पर क्या होता है, वो मेंबर एक प्राइवेट मेंबर बिल लेकर आता है। प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है मैं आपको समझाऊंगा, प्राइवेट बिल पब्लिक बिल क्या होते हैं अभी मैं आपको क्लियर करवा दूंगा इसके बारे में, डोंट वरी। तो ये बिल लेकर आया गया कि हाँ भैया यूनिफॉर्म सिविल कोड को इंप्लीमेंट किया जाए। अगर इस बिल को यहाँ पर सपोर्ट मिलता, वोट मिलेंगे तो ऑब्वियस सी बात है ये बिल आगे पास होगा, है ना, और पास होने के बाद में यहाँ पर इसके ऊपर काम किया जाएगा। लेकिन हुआ क्या, इस बिल को यहाँ पर इतना सपोर्ट मिला नहीं। आप वोटिंग को देखोगे तो लगभग 63 जो वोट्स हैं यहाँ पर वो इसके फेवर में गए हैं। वॉइस वोट की बात करें तो 63 जो वोट्स हैं वो फेवर में है, 23 वोट अगेंस्ट में है। लेकिन अभी भी यहाँ पर सरकार का जो बैकिंग है, सरकार का सपोर्ट जो है वो यहाँ पर चाहिए ताकि इसको पार्लियामेंट के अंदर पास करवाया जाए। अब बात यहाँ पर यह आती है कि जो ये बिल आपको देखने को मिलता है ना, इसकी मांग थी यूनिफॉर्म सिविल कोड को इम्प्लीमेंट किया जाए। अब जैसे ये बिल आता है वैसे जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं उनका कहना यह है कि देखो ये बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि यूनिफॉर्म सिविल कोड इंप्लीमेंट होगा तो बेसिकली ये कहीं ना कहीं सभी लोगों को एक ही कानून से ट्रीट करेगा, एक ही कानून सभी लोगों के लिए होगा। तो इससे क्या होगा, जो सेकुलरिज्म है कंट्री का वो कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय हो जाएगा। अभी सेकुलरिज्म आपको देखने को मिलता है हमारे देश में, यानी कि अलग अलग रिलीजन्स को लेकर अलग अलग उनके खुद के पर्सनल लॉज सब साथ में मिलकर यहाँ पर रहते भी हैं। तो वो चीज़ आपको यहाँ पर एक एज अ सेकुलरिज्म देखने को मिलती है कि सबके अलग अलग पर्सनल लॉज है, सब अपने हिसाब से यहाँ पर अपने लॉज को, अपने रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं, वो कहलाता है सेकुलरिज्म। तो यहाँ पर कहना यह है अपोजिशन पार्टीज़ का कि अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड आया तो यहाँ पे कोई रिलीजन वगैरह नहीं देखा जाएगा, इन सबसे ऊपर एक ही कानून होगा, उसी कानून से इन सभी लोगों को लेकर ट्रीट किया जाएगा। इन सभी लोगों को लेकर कोई भी केस निकल कर आता है तो उसी कानून से देखा जाएगा। जैसे आज हिंदू को लेकर, मुस्लिम्स को लेकर, मान लो कोई मैरिज को लेकर हो गया या कुछ और चीज़ को लेकर हो गया, कोई प्रॉपर्टी को लेकर, कोई भी यहाँ पर अलग हो गया, कोई भी मामला हो गया, तो इन मैटर्स में क्या होता है ना, इनके पर्सनल लॉस के हिसाब से मैटर को देखा जाता है, जो पर्सनल लॉस होता है। तो बात यहाँ पर यह है कि पर्सनल लॉस को ख़त्म करके क्या किया जाए, एक यूनिफॉर्म सिविल कोड आया जाए, एक ही कानून होगा, वो सभी लोगों के लिए होगा, सभी रिलीजन के लिए होगा, सभी लोगों के लिए होगा। तो इसी चक्कर में ओपोजिशन पार्टीज़ का कहना यह है कि कहीं ना कहीं इससे सेकुलरिज्म जो है ना वो डिस्ट्रॉय होता हुआ नजर आ रहा है। तो इतना सपोर्ट यहाँ पर मिला नहीं, काफ़ी सारे लोग इसके प्रोटेस्ट में भी थे और काफ़ी सारे लोग इसके फेवर में भी देखने को मिलेंगे। जैसे जो हमारे पीयूष गोयल साहब हैं, ये काफ़ी ज़्यादा फेवर में देखने को मिले, उन्होंने इस बिल को डिफेंड भी किया, ठीक है ना। ये बात आपको क्लियर हो गई। तो ये जो बिल है इसको इंट्रोड्यूस किया था member of parliament Kirodi Lal Meena ने, जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया। इसको पास कर दिया गया थ्रू अ वॉइस वोट। अभी यहाँ पर क्या है, इसकी मांग है यूनिफॉर्म सिविल कोड को इम्प्लीमेंट करना, इसको लागू करना। ये जो बिल है ये लेकर आया गया था राज्यसभा के अंदर, ये बात भी यहाँ पर मैंने आपको बता दी है, क्योंकि अभी आपको पता होगा एक मीटिंग वगैरह चल रही है जहाँ पे बहुत सारे बिलों के ऊपर काम चल रहा है। हमने कल भी काफ़ी सारे बिल के बारे में चर्चा की थी। अब थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं बैकग्राउंड डेटा की। ये तो आपने समझ लिया करंट इशू। बैकग्राउंड डेटा क्या है, uniform civil code. Uniform civil code को आपको पढ़ना होगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड आपके सिलेबस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले कई बार सवाल बन चुका है, मेंस के अंदर पूछ चुका है UPSC, तो आपको पता होना चाहिए। यूनिफॉर्म सिविल कोड मैंने आपको बता दिया, पूरे देश भर में जितने भी रिलीजियस कम्युनिटीज़ हैं, देखो अलग अलग रिलीजियस कम्युनिटीज़ देखने को मिलती हैं, उनके अगर कोई मैटर निकल कर आता है, कोई केस निकल कर आता है मैरिज, डाइवोर्स, इनहेरिटेंस, एडॉप्शन का, तो ये अपने पर्सनल लॉस के हिसाब से उसको ट्रीट करती हैं।
यूनिफॉर्म सिविल कोड बोलता है कि कोई पर्सनल लॉ नहीं रहेगा, केवल एक ही कानून रहेगा और वो सबके ऊपर एप्लीकेबल होगा, सभी लोगों को यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग चलना होगा, ठीक है ना। ये बात क्लियर हो गई। अब ऐसा कहीं हमारे संविधान में मेंशन है क्या? हाँ बिल्कुल, आर्टिकल 44 आपको पता होगा, आर्टिकल 44 है हमारा DPSP, directive principles of state policy. तो ये बात भी करता है यूनिफॉर्म सिविल कोड की कि हाँ बिल्कुल हमारे कंट्री में एक यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब आप देखोगे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो स्टेटस है इंडिया के अंदर में, कि भारत में क्या किसी और कानून के तहत हमें यूनिफॉर्म सिविल कोड मिलता है? हाँ देखो कुछ यहाँ पे लॉज हैं, जैसे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हो गया 1872 का, civil procedure code, transfer of property act 1882, partnership 1932, evidence act, ये इस ऐसे एक्ट हैं जो कि सभी रिलीजन को फॉलो करने होता है, सभी रिलीजन के लिए यहाँ पर एक ही कानून को सामने रख देते हैं, है ना। मतलब यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरह यहाँ पर ये काम करता हुआ नजर आता है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। लेकिन हुआ क्या है कि पिछले कुछ समय पर इन एक्ट के अंदर भी इतने सारे बदलाव हो गए, इतने सारे चेंजेस हो गए कि यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारी चीज़ें बदलती हुई नजर आएंगी। तो अब यहाँ पर ये सभी को अलग अलग तरीके से ट्रीट करते हुए नजर आते हैं। तो मांग यहाँ पे बस यही है कि सभी लॉज को ख़त्म करके, जैसे सभी के अपने अपने पर्सनल लॉज हैं, हिंदूज़ के, मुस्लिम्स के और बाकी सारे रिलीजन के, उन लॉ से अच्छा यहाँ पर यह है कि एक ही कानून हो और वही कानून यहाँ पर इम्प्लीमेंट किया जाए, उसी कानून के बेसिस पर सारे के सारे केसेस की सुनवाई की जाए। अब इससे होगा क्या? इससे होगा यहाँ पर ये इसका इंपॉर्टेंस क्या है? इंपॉर्टेंस यहाँ पर यह है कि इससे लॉ जो है वो काफ़ी सिंप्लीफाई हो जाएगा। अभी अलग अलग रिलीजन के हिसाब से केसेस को देखना पड़ता है तो चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हैं, बहुत मुश्किल लगती है, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है उस प्रोसेस के अंदर। लेकिन जब हमारे पास में एक ही कानून रहेगा, एक ही कानून से सभी लोग को यहाँ पर देखना है, तो इससे जो लॉ है ना वो काफ़ी सिंप्लीफाई हो जाएगा और केसेस के अंदर यहाँ पर आप कह सकते हो केसेस को सॉल्व करने की जो स्पीड है ना वो काफ़ी हद तक बढ़ सकती है। फिर दूसरा यहाँ पर आप कह सकते हो इससे जेंडर जस्टिस मिलता हुआ नजर आएगा। जेंडर जस्टिस का मतलब है अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड इंप्लीमेंट होता है ना तो जितने भी पर्सनल लॉज हैं वो सब हो जाएंगे ख़त्म, है ना। तो all personal laws will cease to exist, ख़त्म हो जाएंगे सारे पर्सनल लॉज। इससे यहाँ पर क्या होगा, जो भी यहाँ पर मान लो किसी के पर्सनल लॉज के अंदर कोई जेंडर बायसनेस है, किसी एक जेंडर को यहाँ पर ज़्यादा प्रेफरेंस दी जा रही है, तो वो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। एक ही कानून होगा, वो सभी को यहाँ पर एक तरीके से ट्रीट करेगा और उसको इस बेसिस पर बनाया जाएगा कि वहाँ पर कोई भी जेंडर बायसनेस ना देखने को मिले। हालांकि तो आपको भी अच्छा लग रहा होगा कि हाँ यार ये इम्प्लीमेंट होना चाहिए, लेकिन इसमें कुछ चैलेंजेस भी हैं। सबसे पहला चैलेंज क्या निकल कर आता है, हमारा संवैधानिक हर्डल, आर्टिकल 25। आर्टिकल 25 क्या है, ये आपका एक फंडामेंटल राइट है। आर्टिकल 12 से 35 तक सारे फंडामेंटल राइट है, इसी के बीच में आर्टिकल 25 आता है, ये भी आपका एक मौलिक अधिकार है। अभी फंडामेंटल राइट क्या बोलता है, ये बोलता है कि इंडिया के अंदर सभी लोगों को, सभी रिलीजन्स को यहाँ पे बेसिकली आप कह सकते हो एक छूट है, उनको एक फ्रीडम मिली है कि वो अपने रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसका प्रसार कर सकते हैं। यानी कि रिलीजन को लेकर उनको छूट मिली हुई है, आपकी मर्जी, मतलब आप अपनी मर्जी से जो भी रिलीजन फॉलो करना चाहते हो करो, उसको प्रैक्टिस करो, उसका प्रसार करो, आपको पूरी छूट मिली है, आपका हक है, आपका फंडामेंटल राइट है।
तो आप कहोगे इसमें क्या दिक्कत है, लेकिन दूसरी तरफ यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या बोलता है कि जितने भी पर्सनल लॉज हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो आर्टिकल 25 है और यूनिफॉर्म सिविल कोड है, इनके बीच में एक छोटा सा कॉन्फ्लिक्ट भी हम लोग को देखने को मिल जाता है। तो एक छोटे से चैलेंज में आप ये चीज़ लिख सकते हो। बात क्लियर हो गई यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर। अब हम लोग थोड़ा डिस्कस करते हैं प्राइवेट मेंबर बिल के बारे में। देखो, एक तो होता है पब्लिक बिल और एक होता है प्राइवेट बिल। ये आपका पॉलिटी का एक पोर्शन यहाँ पर कवर हो जाएगा। जब बात करते हैं पब्लिक बिल की तो देखो इसको पार्लियामेंट के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है। जैसे हमारा राज्यसभा लोकसभा होता है ना, पार्लियामेंट पार्लियामेंट जो है बेसिकली उसके अंदर दो हाउसेस देखने को मिलते हैं। तो पार्लियामेंट के अंदर भी पब्लिक बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है और प्राइवेट बिल भी वहीं पर इंट्रोड्यूस किया जाता है। सिंपल सी बात है। बात ये देखने वाली है कि इंट्रोड्यूस करता कौन है। पब्लिक बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है एक मिनिस्टर के थ्रू और प्राइवेट बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू, यानी कि एमपी के थ्रू इसको यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया जाता है। ठीक है ना, ये एमपी है अदर देन अ मिनिस्टर, यानी मिनिस्टर ना होकर एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। और पब्लिक बिल किसके थ्रू पास किया जाता है, इंट्रोड्यूस किया जाता है, वो बेसिकली एक मिनिस्टर के थ्रू इंट्रोड्यूस किया जाता है। बात क्लियर हो गई। अब दूसरी चीज़, जो पब्लिक बिल है ना वो दिखाता है रूलिंग पार्टी को, यानी जो सत्ता में है सरकार वो ज़्यादातर पब्लिक बिल्स को लेकर आती है। प्राइवेट बिल यहाँ पर दिखाता है ओपोजिशन पार्टी को, ज़्यादातर ओपोजिशन पार्टीज प्राइवेट बिल्स को लेकर आती हैं, ज़्यादातर मैं बता रहा हूँ। दूसरा यहाँ पर आपको एक और पॉइंट देखने को मिलेगा, it has greater chance to approve by the parliament. देखो जो पब्लिक बिल होता है ना, इसको अप्रूवल मिल जाए, इसको यहाँ पर पूरी तरह से परमिशन मिल जाए, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन प्राइवेट बिल को अप्रूवल मिल जाए ऐसे चांसेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं। राज्यसभा के अंदर प्राइवेट बिल अटक ही जाता है, यहाँ पर आप देखोगे तो बहुत कम चांसेस देखने को मिलते हैं कि इस प्राइवेट बिल को एक अप्रूवल मिल जाए। फिर चौथा पॉइंट देखो, एक बात ये भी याद है कि पब्लिक बिल जिसको यहाँ पर आप कह सकते हो जो रूलिंग पार्टी है वो, यानी जो सत्ता में है सरकार, वो इसको लेकर आ रही है, है ना, इसको पार्लियामेंट पास भी कर देती है, अप्रूवल भी मिल जाता है। लेकिन सपोज़ यहाँ पर इसको रिजेक्ट कर दिया गया, रिजेक्शन से क्या होता है, कहीं ना कहीं जो सरकार है ना, सरकार को रिज़ाइन भी करना पड़ सकता है। क्यों? क्योंकि सरकार का कोई कॉन्फिडेंस है ही नहीं। सरकार लोकसभा से भी बिल पास नहीं करवा पा रही है, जबकि लोकसभा से बिल बहुत आराम से पास होता है, राज्यसभा में जाकर अटक जाता है। ठीक है ना। तो बात यहाँ पर यही मेंशन की जाती है कि जो पार्लियामेंट्री कॉन्फिडेंस है ना, वो कहीं ना कहीं खो जा खो देती है सरकार, अगर इस पब्लिक बिल को पास नहीं करवा पाती, इसको रिजेक्ट कर देती है, इस इसको एक रिजेक्शन मिल जाता है तो। और यहाँ पे प्राइवेट बिल को अगर रिजेक्शन मिल जाए कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, भाई क्या था, प्राइवेट बिल था, अपोजिशन पार्टी लेकर आई थी, रिजेक्ट हो गया, ख़त्म काम, कोई बात नहीं, बैठ जाओ। तो यहाँ पे कोई इतना फ़र्क पड़ता नहीं है। बात आपको क्लियर हो गई। फिर उसके बाद ध्यान रखना, जो पब्लिक बिल है ना, इसको जो हम इंट्रोड्यूस करते हैं हाउस के अंदर, इसके लिए सात दिन का जो नोटिस है वो चाहिए होता है, सात दिन का एडवांस नोटिस चाहिए होता है। और इस प्राइवेट बिल के लिए एक महीने का नोटिस पीरियड यहाँ पर ज़रूरी होता है। ठीक है। फिर इस पब्लिक बिल को यहाँ पर तैयार किया जाता है एक कंसर्न डिपार्टमेंट के थ्रू, जो कि हमारे लॉ डिपार्टमेंट के साथ में बातचीत करने के बाद में, मतलब पूरी तैयारी के साथ में इसको इंप्लीमेंट किया जाता है। इसको यहाँ पर जो ड्राफ्ट, ये जो बेसिकली यहाँ पर इसकी जो ड्राफ्टिंग है ना, इसके लिए कौन जिम्मेदार होता है, वही मेंबर जो कि इस प्राइवेट बिल को लेकर आ रहा है, ठीक है ना। इसके लिए पूरा डिपार्टमेंट होता है पब्लिक बिल के लिए, लेकिन यहाँ पर एक प्राइवेट मेंबर ही देखने को मिलता है। तो पब्लिक बिल प्राइवेट बिल क्या है डिफरेंस, आई होप आप लोग यहाँ पर समझ गए होंगे। पॉलिटी का एक छोटा सा पोर्शन कुछ मिनटों के अंदर कवर हो गया है। आगे आते हैं। नाउ यहाँ पर आता है एक और छोटा सा आर्टिकल, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपसे यहाँ पर भी सवाल बन सकते हैं। आर्टिकल क्या है, I L O, that is international labour organisation, ठीक है ना, जो लेबर्स को लेकर काम करता है, लेबर्स को प्रोटेक्शन देने का काम करता है। जो ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, इन्होंने क्या किया, इस बॉडी ने अलग अलग देशों के ऊपर जोर दिया है कि वो अपने यहाँ पर लेबर को एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएं। इसकी मांग यहाँ पर यह है कि जो वेमेन का पार्टिसिपेशन है लेबर फोर्स के अंदर उसको बढ़ाया जाए, वेमेन को भी यहाँ पर सपोर्ट किया जाए। तो ये सारी चीज़ें कहाँ पे बोली गई हैं, तो सत्रहवीं, ध्यान रखना सत्रहवां, seventeenth Asia and Pacific regional meeting होता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। वहाँ पर इन्होंने 10 पॉइंट्स के बारे में मेंशन किया है और जितने भी मेंबर कंट्रीज़ हैं आईएलओ की, इंडिया भी आईएलओ का मेंबर है, ध्यान रखना, भारत भी इसका मेंबर है, अभी आगे मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में। तो जितने भी मेंबर्स हैं आईएलओ के, इनसे बोला गया कि भाई आपको क्या करना है, जो भी यहाँ पे लेबर्स हैं, जो भी आपके यहाँ पर मजदूर लोग देखने को मिलेंगे, उनको एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवानी है। अब वो प्रोटेक्शन कैसी होनी चाहिए मैं आपको समझाता हूँ उसके बारे में। जैसे आपको यहाँ पर ध्यान देना होगा कि जो वेमेन है, वेमेन को एक सपोर्ट प्रोवाइड करवाओ, वेमेन को भी यहाँ पर लेबर फोर्स के अंदर पार्टिसिपेशन मिलना चाहिए। इक्वल पे वर्क की तरफ काम करो, ऐसा ना हो मैन और वेमेन दोनों की सैलरीज के बीच में बहुत बड़ा डिफरेंस हो जबकि काम वो सेम कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, दोनों को इक्वल पेमेंट मिलनी चाहिए अगर काम सेम है तो। उसके बाद में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो गई, उसके बाद में यहाँ पर वेमेन की जो लीडरशिप है उसको प्रमोट किया जाए। तो इस चीज़ को लेकर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने जोर दिया है। इन्होंने बोला सरकार को अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस को और ज़्यादा मजबूत करना होगा और साथ ही साथ में जो भी यहाँ पर वर्कर्स है उनको एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवानी होगी, एक फ्रीडम देनी होगी और ख़ासकर जो माइग्रेंट वर्कर्स जो बाहर से आए हैं या फिर सॉरी इधर से उधर यहाँ पर जा रहे हैं किसी दूसरे जगह पर काम करने के लिए, जो माइग्रेंट वर्कर्स आपको देखने को मिलेंगे, इनके हकों को यहाँ पर प्रोटेक्शन देना होगा। ये बातें इस मीटिंग के अंदर बोली गई हैं। तो ये बात आपको समझ में आ गई। ये तो हुआ हमारा करंट इशू जहाँ पर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने जोर दिया है कंट्रीज़ के ऊपर ताकि वो अपने लेबर को अच्छी तरीके से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करें, उनकी सुरक्षा करें। कैसे कर सकते हैं वो मैंने आपको समझाया क्या क्या करना होगा। अब जहाँ से आपसे सवाल बन सकता है वो है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ के बारे में सारी की सारी जानकारी आपने पता होनी चाहिए। आईएलओ बेसिकली यहाँ पर एक ट्राइपार्टाइट यूनाइटेड नेशन एजेंसी है। यहाँ पे आप देखोगे ना, ये काफ़ी सारी सरकारों को साथ में लेकर आती है। मतलब यहाँ पे आप देखोगे तो इस बॉडी के अंदर लगभग 180 जो है इसके मेंबर हैं, 187 मेंबर हैं, जिसमें से इंडिया भी यहाँ पर इसका मेंबर है। इसका काम क्या है कि जो लेबर है उनको लेकर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर आना और ख़ासकर वेमेन और मेन जो लेबर कैटेगरी के अंदर हैं उनको यहाँ पर एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को एक नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला है 1969 के अंदर। इस बॉडी को एस्टेब्लिश किया गया था 1919 में ट्रीटी ऑफ वर्सलीज के थ्रू। उसके बाद में यहाँ पर यूएन की एक पहली स्पेशलाइज्ड एफिलिएटेड एजेंसी बनती है ये यूनाइटेड सॉरी 1946 के अंदर में। इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर देखने को मिलेगा। तो बेसिकली यहाँ पर यूनाइटेड नेशन की ही एक स्पेशल एजेंसी है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ध्यान में रखना इसके बारे में। बात क्लियर हो गई, कितने मेंबर्स हैं, इंडिया भी मेंबर है, ध्यान रखना इंडिया इसका मेंबर है, क्योंकि ऐसे कई सवाल बनते हैं कि इंडिया इस पर्टिकुलर बॉडी का मेंबर है या नहीं है। चलो आगे आते हैं। नाउ यहाँ पर आता है एक और छोटा सा आर्टिकल, ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर भी एक बॉडी के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे आईएलओ के बारे में डिस्कस किया, यहाँ पे हम लोग एनसीडब्ल्यू के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले करंट अफेयर के बारे में पढ़ लेते हैं कि आखिरकार न्यूज़ में क्या चीज़ देखने को मिलती है। तो जो एनसीडब्ल्यू है that is National Commission for Women. अब यहाँ पर इन्होंने ये बोला है raise age bar for marriage of Muslim women. जो मुस्लिम वेमेन है ना, इनकी जो शादी की उम्र है उसको यहाँ पर बढ़ा देनी चाहिए। जो शादी की एक उम्र है उसको यहाँ पर इंक्रीज़ कर देना चाहिए, वो बेसिकली यहाँ पर एनसीडब्ल्यू ने मेंशन किया है। खासकर फोकस किया जा रहा है मुस्लिम वेमेन के ऊपर। मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ हुआ क्या। सुप्रीम कोर्ट ने फ्राइडे में सरकार से पूछा, सरकार का यहाँ पर बेसिकली रिस्पॉन्स मांगा है। क्यों रिस्पॉन्स मांगा है? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पिटीशन देखने को मिलेगा और वो पिटीशन जारी किया गया नेशनल कमीशन फॉर वेमेन के थ्रू, और उस पिटीशन के तहत एनसीडब्ल्यू ने ये बोला कि जो मुस्लिम वेमेन है ना, इनका जो मिनिमम एज है इसको बढ़ा देना चाहिए। मिनिमम एज आज के समय पर काफ़ी ज़्यादा कम है। तो इसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से सरकार की राय मांगी कि आप क्या सोचते हो उसके बारे में, क्या मुस्लिम वेमेन को लेकर जो भी यहाँ पर मिनिमम एज है इसको बढ़ा देना चाहिए। तो इसको लेकर रिस्पांस मांगा है। इनफैक्ट डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने सरकार के रिस्पांस के लिए चार सप्ताह दे दिया है। चार सप्ताह के अंदर अंदर गवर्नमेंट को अपना रिस्पांस देना होगा। आने वाले समय पर यह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ बनने वाली है। वैसे आपको पता होगा शादी की जो लीगल मैरिज एज है ना, लीगल एज, वो क्या है? वेमेन के लिए 18 है और मेन के लिए 21, जैसा आप इस आर्टिकल में देख पा रहे होंगे। जो आर्टिकल में मेंशन है उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पर चल रहे हैं। जो लीगल एज है वेमेन के लिए वो 18, मेन के लिए 21 यहाँ पर मेंशन की गई है। लेकिन अगर मान लो 18 से कम उम्र में यहाँ पर किसी वेमेन की शादी करवाई जा रही है या 21 से किसी आ, कम उम्र की किसी मैन की शादी करवाई जा रही है, तो बेसिकली वो चाइल्ड मैरिज कहलाएगा, है ना, वो बाल विवाह कहलाएगा, क्योंकि लीगल एज यही है, इससे कम बाल विवाह कहलाएगा। लेकिन मुस्लिम वेमेन के अंदर बात करें तो जो मुस्लिम वेमेन है यहाँ पे जो मैरिजेबल एज है ना वो 15 साल से ऊपर यहाँ पर कंसिडर की जाती है। मतलब 15 साल बेसिकली मिनिमम आप देख पाओगे। इस 15 साल से ऊपर अगर कोई हो जाता है तो बेसिकली वो शादी के लायक है, इस चीज़ को कंसिडर किया जाता है। ऐसा यहाँ पर आप कह सकते हो under the Muslim personal law, जैसा इस आर्टिकल में मेंशन किया गया।
तो इसी चीज़ को देखते हुए बोला गया कि एनसीडब्ल्यू यानी नेशनल कमीशन फॉर वेमेन, इन्होंने आर्ग्यू किया है और ये बोला है कि जो यह प्रैक्टिस है ना, ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है मुस्लिम वेमेन के लिए, क्योंकि कम उम्र में शादी, बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर उनको फेस करनी पड़ सकती है। तो इस वजह से यहाँ पर 18 साल से तो कम उम्र में शादी होनी ही नहीं चाहिए, ठीक है ना। तो इसको लेकर ये बात करती हैं और एनसीडब्ल्यू ने मेंशन किया कि इनफैक्ट जो हमारे पास में पोक्सो एक्ट है, यानी कि protection of children from sexual offence act, ये भी परमिशन नहीं देता कि 18 साल से कम उम्र में जो है वो वेमेन की शादी की जाए, ठीक है ना। 18 साल से कम उम्र का मतलब है कहीं ना कहीं बाल विवाह। तो इस चक्कर में यहाँ पर एनसीडब्ल्यू ने मेंशन किया है कि जो मुस्लिम वेमेन की मैरिज एज है जो यहाँ पर 15 दिखाई जा रही है, इसको बढ़ा दिया जाए, इसको इंक्रीज़ कर दिया जाए। तो ये यहाँ पर डिमांड है। आई होप आपको यहाँ पर ये करंट इशू समझ में आया। करना क्या है, अब आपने थोड़ा सा बैकग्राउंड पढ़ लेना है एनसीडब्ल्यू के बारे में, आखिरकार नेशनल कमीशन फॉर वेमेन है क्या और इसका काम क्या है। तो national commission for women basically यहाँ पर इसको हमने सेटअप किया गया था, हमने सेटअप किया था इसको एज अ स्टैचुरी बॉडी। जनवरी 1992 में इसको एज अ स्टैचुरी बॉडी बनाया गया था, यानी एक एक्ट के माध्यम से बनाई गई थी। जो स्टैचुरी बॉडी होती है वो एक एक्ट के माध्यम से बनाई जाती है। तो वो एक्ट था national commission for women act 1990। बात क्लियर हुई। अब यहाँ पर क्या है ना कि जो एनसीडब्ल्यू है इसका मिशन क्या है, इसका मिशन है वेमेंस को यहाँ पर सपोर्ट करना, सॉरी वेमेन को सपोर्ट करना, खासकर वेमेन यहाँ पर एक तरीके से इक्वल हो पाए, इनका एक इक्वल पार्टिसिपेशन देखने को मिले, जैसे वेमेन जैसे मेंस को सपोर्ट मिल रहा है वैसे यहाँ पर वेमेन को सपोर्ट मिले। तो वो बेसिकली यहाँ पर एक टारगेट होता है कि इनके बीच में इक्वलिटी को बनाकर रखा जा सके। तो एनसीडब्ल्यू का मेजर फंक्शन क्या है, मेजर फंक्शन यहाँ पर यह देखने को मिलता है कि जो भी हमारे पास में संवैधानिक और लीगल सेफगार्ड्स है वेमेन के लिए उसको रिव्यू करना, है ना। वेमेन के लिए यहाँ पर रिड्रेसल ऑफ ग्रीवेंस को लेकर काम करना, कोई यहाँ पर उनको परेशानियाँ हैं तो उस परेशानियाँ का कोई सोल्यूशन लेकर आना, तो वो सारा काम आज के समय पर एनसीडब्ल्यू का देखने को मिलता है। इनफैक्ट एनसीडब्ल्यू क्या करती है ना, सरकार को अलग अलग जो पॉलिसी होती हैं, ऐसी पॉलिसी जो कि कहीं ना कहीं वेमेन को अफेक्ट कर रही हो, उन पॉलिसी के ऊपर एडवाइस भी देने का काम करती है ये एनसीडब्ल्यू। बात क्लियर हो गई। तो ये था हमारा एनसीडब्ल्यू के बारे में सारा का सारा डेटा। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। इसके बराबर में एक और छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। केंद्र सरकार ने इंट्रोड्यूस किया है bills to modify ST list in four states, यानी कि जो शेड्यूल्ड ट्राइब को लेकर जो लिस्ट है ना, ये चार राज्यों के अंदर इसको मॉडिफाई करने के बारे में चर्चा की गई है और इसको लेकर केंद्र सरकार ने पूरा का पूरा जो एक बिल है ना उसको इंट्रोड्यूस कर दिया है। तो ये जो बिल है ये इंट्रोड्यूस किया गया किस चीज़ के लिए, ताकि जो शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट है, एसटी वाली जो लिस्ट है, इसको मॉडिफाई किया जा सके। मॉडिफाई कितने राज्यों में करने की बात की गई है, चार राज्यों में। वो चार राज्य कौन कौन से हैं, तो वो चार राज्य आपको देखने को मिलेंगे तमिलनाडु, कर्नाटका, हिमाचल प्रदेश और साथ ही साथ में छत्तीसगढ़।
तो इसको लेकर एक बिल लेकर आया गया लोकसभा के अंदर में, और बात यहाँ पर की गई है कि हम क्या करेंगे, अमेंड करेंगे जो हमारे पास में शेड्यूल्ड ट्राइब ऑर्डर है 1950 वाला, इसको इसके अंदर बदलाव करेंगे, कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे, कुछ चेंजेस करेंगे। चार राज्यों के अंदर एक बदलाव किए जाएंगे और वो बदलाव यहाँ पर क्या होगा कि कुछ ट्राइब्स हैं, कुछ ऐसी जनजातियाँ आपको देखने को मिलती हैं जिनको इस शेड्यूल्ड ट्राइब लिस्ट के अंदर लेकर आया जाएगा। तो इस बिल की मांग यहाँ पर यह है कि जो नारी कोरावन ट्राइब है, उसके बाद में कुरुविकरण हिल ट्राइब है, इसको तमिलनाडु के अंदर शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट के अंदर लेकर आया जाए, शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट के अंदर ऐड किया जाए। क्योंकि ये जो डिमांड है ना शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट के अंदर ऐड करने की इन दो ट्राइब्स की, ये बहुत लंबे समय से 1965 से यहाँ पर ये डिमांड कर रहे हैं। इवन जो यहाँ पर ट्राइबल पीपल को लेकर लोकर कमेटी बनी थी ना, लोकर कमेटी की भी यहाँ पर मांग यही थी कि हाँ इन ट्राइब्स को शेड्यूल्ड ट्राइब लिस्ट के अंदर डाल दिया जाए ताकि शेड्यूल्ड ट्राइब्स वाले जो बेनिफिट्स हैं वो इन सभी लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जाएँ, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पर देखने को मिलेगी। फिर सरकार ने यहाँ पर इस बिल के अंदर और भी चीज़ें इंट्रोड्यूस करी हैं, जैसे जो बेता कुरुबा है, बेता कुरुबा का बेसिकली एक दूसरा नाम लेकर आया जाए, मतलब इनका जो सिनोनियम है, जैसे एक अलग अलग ट्राइब कम्युनिटी के नाम है बेता कुरुबा है, ऐसी और भी कम्युनिटी के नाम देखने को मिलते हैं, उसके नाम का एक ऑल्टरनेटिव, एक सिनोनियम भी लेकर आया जाए, एक सिनोनियम लेकर आया जाए ताकि उस नाम को वो सही से बोल सकें, क्योंकि बोलने में, उसको प्रोनाउंस करने में, लिखने में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से काफ़ी परेशानियाँ होती हैं। तो उसको लेकर यहाँ पर एक काम किया गया है। होता यहाँ पर यह है कि मान लो यहाँ पर एक ट्राइब है जिसका ये नाम है और ये बेसिकली शेड्यूल ट्राइब लिस्ट में है। अब एक व्यक्ति और है जो कि इसी वाली ट्राइब से बिलोंग करता है, लेकिन वो अपनी ट्राइब का नाम सही से बोल नहीं पा रहा है, प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा है, या फिर आप कह सकते हो कि उसकी स्पेलिंग नहीं बता पा रहा है, स्पेलिंग थोड़ी सी गलत बता पा रहा है। तो इससे क्या होगा, वो शेड्यूल शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट से बाहर हो जाता है। तो ये बताया गया कि जो भी यहाँ पर कठिन कठिन नाम देखने को मिलेंगे कुछ ट्राइब्स के, तो उसको लेकर खासकर जैसे बेता कुरुबा हो गया है ना, तो बेता कुरुबा का एक सिनोनियम को लेकर चर्चा की जा रही है। उसके बाद में ऐसी और भी यहाँ पर अलग अलग ट्राइब्स के सिनोनियम के बारे में चर्चा की जा रही है कि इनका भी एक ना एक सिनोनियम लेकर आया जाएगा, ताकि इस चीज़ को यहाँ पर ये प्रोनाउंस कर कर इसकी स्पेलिंग को आराम से बताकर अगर वो शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं तो उस लिस्ट के अंदर ऐड हो सकें, अगर उनकी कम्युनिटी उस लिस्ट के अंदर में आती है तो। बात क्लियर हो गई। तो इन्फॉर्मेशन इतनी सी है बस, इसके अलावा यहाँ पर कुछ नहीं आपने पढ़ना है। आने वाले समय पर इसकी चर्चा काफ़ी ज़्यादा होगी। अभी ये बिल है और बिल के बारे में अभी आने वाले समय पर ढेर सारी चर्चा होती रहती है बाद में। करना क्या है, बस खाली इतना ध्यान रखना दो ट्राइब्स के बारे में, एक नारी कोरवन ट्राइब और एक है कुरुविकरन ट्राइब। ये दोनों ही जो ट्राइब्स हैं ये तमिलनाडु के अंदर देखने को मिलती हैं, क्योंकि ट्राइब्स की लोकेशन आपसे पूछ ली जाती है बार बार, तो ये दोनों ट्राइब्स आपको न्यूज़ में देखने को मिलती हैं, क्योंकि इन ट्राइब्स को अभी यहाँ पर शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में ऐड करने के बारे में चर्चा की जा रही है। उसको लेकर एक बिल की उसको लेकर एक बिल यहाँ पर अभी जो है वो लेकर आया गया है लोकसभा के अंदर में। बात क्लियर हो गई। तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है ना।
नाउ अब चलते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion पर। तो काफ़ी छोटे छोटे आर्टिकल्स लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट थे। Now finally Editorial Discussion पर आएंगे। आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को डिस्कस करेंगे। आज इकलौता Editorial इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता होगा सैटरडे है, सैटरडे में Editorial जो है वो ऑलरेडी कम आते हैं, दूसरा पेज आता ही नहीं है, लेकिन एक काम का आर्टिकल है और बहुत अच्छा आर्टिकल है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ आपको यहाँ पर मिलेंगे राइटर के, उसको यहाँ पे हम डिटेल से समझेंगे। लेकिन आपको पता होगा Editorial Discussion से पहले हम लोग लेते हैं एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या बोलता है? क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग सा है। Examine the cause behind unemployment in India. What measures are needed to ensure adequate job creation in order to reduce the rate of unemployment? यानी कि भारत के अंदर जो बेरोज़गारी है उसके पीछे का मेजर कारण क्या है ये आपको बताना है। क्या क्या स्टेप्स हो सकते हैं जिसको हमें उठाने की ज़रूरत है ताकि हम लोगों को अच्छे से जॉब प्रोवाइड करवा सकें, जॉब क्रिएट कर सकें, ताकि यहाँ पे जो बेरोज़गारी का स्तर है वो यहाँ पर इंडिया में कम किया जा सके। तो इसके लिए क्या क्या कदम उठाए जा सकते हैं, इसको लेकर अपना एक आंसर लिखना है। हिंदी में ट्रांसलेशन यहाँ पर दे दिया गया है, नीचे आप लोग देख पा रहे होंगे। भारत में बेरोज़गारी के कारण का परीक्षण कीजिए। बेरोज़गारी के दर को कम करने के लिए पर्याप्त रोज़गार सृजन सुनिश्चित करने के लिए किन उपायों का आवश्यकता है, ये आपको यहाँ पर बतानी है। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना। आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, full form लिखना, आपको वो चैनल मिलेगा। लगभग फोर्टी थाउजेंड के आसपास लोग वहाँ पर जुड़ चुके हैं जो कि डेली बेसिस पर आंसर्स को लिख रहे हैं। आप भी अपने आंसर्स को लिखकर सबमिट करो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबमिट करने के साथ साथ आपको एक छोटा सा काम करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करना है। जब आप दो दो आंसर्स रिव्यू करोगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। आपको फ़ायदा ये होगा कि आपके पास में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल पाएंगे अपने पास में नोट डाउन करने के लिए, जो आपने नहीं सोचे, आपके दिमाग में नहीं आए। और साथ ही साथ में अगर सामने वाले के आंसर में कोई मिस्टेक्स होती हैं तो आप उन चीज़ों को भी बता पाओगे। बताते हुए उनको एंकरेज करना कि आपको यहाँ यहाँ पर एक सोल्यूशन की आवश्यकता है, यहाँ यहाँ पर काम किया जा सकता है, इससे यहाँ पर आंसर बेस्ट हो जाएगा। ऐसा ना हो कि आप उस उस व्यक्ति को डिमोटिवेट कर दो, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है ना। आप उनको सामने वाले को इंकरेज करो और आपको भी फ़ायदा हो। इस कोऑपरेटिव वे में वो पूरा का पूरा जो ग्रुप है ना वो रन कर रहा है। चलो Editorial पर आता है। ये जो Editorial है ये लिखा गया है रितिका खेरा के थ्रू। ये बेसिकली यहाँ पर एक प्रोफेसर हैं इकोनॉमिक्स की, Indian Institute of Technology Delhi के अंदर में, यानी आईआईटी दिल्ली के अंदर में। तो क्या है पॉइंट ऑफ व्यूज़, ये बेसिकली फूड सेफ्टी के बारे में बात करती हैं और फूड सेफ्टी से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये बात करती है पीडीएस सिस्टम के बारे में। जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है ना, इसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, उसके बारे में ये चर्चा करती हैं। तो पहले तो मैं आपको एक छोटा सा डेटा देता हूँ, उस डेटा को देखो, फिर उसके बाद कहानी को आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि अगर ये नहीं पता होगा तो इस पूरे Editorial का जो बेस है वो ख़राब हो जाएगा। जो बिगनर्स हैं उनके लिए समझने के लिए पहले इसका एक बेस क्लियर करना ज़रूरी है। पहले हमें समझना ये ज़रूरी है कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट क्या है।
देखो एनएफएसए यानी कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट साल 2013 में लेकर आया गया था, सितंबर में, लगभग 10 सितंबर 2013 को लेकर आया गया। इस एक्ट का मकसद क्या था? इस एक्ट का मकसद ये था कि लोगों को हम लोग सस्ते दाम में और अफोर्डेबल वे में, वही बात हो गई, अफोर्डेबल वे में एक अच्छी क्वालिटी का खाना प्रोवाइड करवा सकें, सस्ते दाम में एक अच्छा खाना प्रोवाइड करवाया जा सके। तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत क्या किया गया, ये काम किया गया, बहुत सस्ते दाम में खाना देने जाना लगा लोगों को। और इस एक्ट के तहत 75% तो रूरल पॉपुलेशन यानी कि गांव के लोगों को कवर किया गया और 50% अर्बन पॉपुलेशन यानी शहर वाले लोगों को कवर किया गया। ये बात आपको क्लियर हो गई। इन सभी लोगों को यहाँ पर पीडीएस सिस्टम के अंदर आप कह सकते हो कि जो पीडीएस सिस्टम होता है ना हमारा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, इसके अंदर कवर किया गया। तो एनएफएसए के तहत क्या हुआ, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का मतलब यह है कि जो राशन वाला सिस्टम है, है ना, सरकार क्या कर रही है, हमारे किसान भाइयों से एमएसपी पर जो अनाज है उसको खरीद कर बहुत सस्ते दाम में आपको प्रोवाइड करवाती है। तो आपको राशन वाली शॉप से जो दुकान मिल जाता है ना, दुकान पे जो ये राशन मिल जाता है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है ना। ये बात आपको क्लियर हुई। तो ये जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है ये हम लोग को नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत जो मिला है ये सिस्टम है ना, इस सिस्टम में काफ़ी सारी कमियां हैं, वो राइटर ने मेंशन करी हैं, आगे मैं आपको इसके बारे में समझाऊंगा। लेकिन एक बात और है, बात ये आती है कौन कौन एलिजिबल है ये अनाज लेने के लिए। तो देखो जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं उनको भी यहाँ पे कवर किया गया है, या फिर कुछ ऐसे हाउस होल्ड्स हैं जो कि ऑलरेडी अंत्योदय अन्न योजना के अंडर में है, उनको भी यहाँ पर कवर किया गया है। प्रोविजंस क्या है इस एक्ट के तहत, यहाँ पर क्या किया जा रहा है, पाँच किलोग्राम जो फूड ग्रेन्स है, जो अनाज है वो दिया जाता है। पाँच किलोग्राम अनाज पर पर्सन पर मंथ, यानी हर महीने हर व्यक्ति को पाँच किलोग्राम अनाज दिया जाता है। कितना रुपये मिलता है? बहुत सस्ता, तीन रुपये, दो रुपये, एक रुपये किलो यहाँ पर ये अनाज दिया जाता है। यानी तीन रुपये किलो चावल, गेहूँ और सस्ते यहाँ पे जो अनाज है वो इतने इतने रुपये किलो मिल जाता है। मतलब बहुत ज़्यादा मिनिमम कॉस्ट के अंदर आपको ये अनाज दिया जाता है इस राशन वाली शॉप से। ये बात आपको क्लियर हो गई। इसके अलावा मदर को बेनिफिट्स मिलते हैं, जो बच्चे हैं उनको यहाँ पे बेनिफिट्स मिलते हैं, है ना। जो मील्स है, खासकर जो चौदह साल तक का बच्चा यहाँ पर, उसको यहाँ पर मील्स प्रोवाइड करवाई जाती हैं इस particular national food security act के तहत। ये आपको क्लियर हुआ। तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट समझ में आया, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम समझ में आया। अब उसी के बारे में यहाँ पर पूरी की पूरी जो कहानी है वो राइटर ने मेंशन कर रखी है। अब थोड़ा इसको समझना काफ़ी आसान हो जाएगा। अब स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पर ना राइटर ने मेंशन क्या किया है, राइटर ने मेंशन किया है कि जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है 2013 वाला, अब और साथ ही साथ में हमारा जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है पीडीएस वाला, ये कहीं ना कहीं काफ़ी सारे लोगों को एक सेफ्टी प्रोवाइड करवाते हैं। लगभग 800 मिलियन लोगों को यहाँ पर ये सिस्टम कवर करते हैं, 800 मिलियन लोगों को ये खाना प्रोवाइड करवाते हैं, यानी अनाज देते हैं।
इवन ये सिस्टम इतना अच्छा है कि जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है ना, जहाँ पर सरकार अनाज खरीद कर उसको सस्ते दाम में लोगों तक पहुँचा रही है, है ना, तो ये जो सिस्टम है ना, इसकी तारीफ़ें बहुत सारे लोगों ने की। इवन जो क्रिटिक्स हैं इसके, जो इसके आलोचना कर रहे हैं इसकी पीडीएस सिस्टम की, एक समय पर आलोचना किया करते थे, उन्होंने भी कोविड नाइन्टीन के समय पर इस सिस्टम की तारीफ़ करी। तारीफ़ क्यों करी? क्योंकि कोविड नाइन्टीन के समय पर इस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से बहुत सारे लोगों को प्रॉपरली अनाज मिलता रहा लॉकडाउन में, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पे मेंशन की गई। फिर बोला कि जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस देखने को मिला, यानी कि कोविड नाइन्टीन आया, कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन लगा, लॉकडाउन में हालत ख़राब हो गई, लोगों को प्रॉपर खाना नहीं मिल पा रहा था, कोई शॉप वगैरह ओपन नहीं हो रही थी, वहाँ पर इस पीडीएस सिस्टम ने बहुत बेहतरीन तरीके से काम किया। राशन यहाँ पे लोगों को प्रॉपरली मिला, इवन राशन दुगना कर दिया गया था, डबल कर दिया गया था। पीडीएस सिस्टम के अंदर जो 800 मिलियन लोगों को कवर किया गया है ना, इसमें जो 5 किलोग्राम गेहूं चावल मिल रहा था उसको 10 किलोग्राम कर दिया गया, यानी कि बढ़ाकर राशन दिया जा रहा था। ये बहुत ही शानदार बात देखने को मिली थी। राइटर राइटर भी यहाँ पर इससे काफ़ी खुश हैं, इस चीज़ की तारीफ़ करती हैं। लेकिन मेंशन यहाँ पर ये किया जाता है, इसमें एक दिक्कत है। दिक्कत यहाँ पर यह है कि भले ही आपने इन लोगों का जो अनाज है वो दुगना कर दिया हो, लेकिन कुछ लोग अभी भी बच जाते हैं, कुछ लोग ऐसे बच जाते हैं जिनके पास में राशन कार्ड है ही नहीं, वो क्या करें? अब जिनके पास में राशन कार्ड नहीं है वो राशन ले नहीं सकते, वो क्या करेंगे? चाहे चाहे आप यहाँ पर दुगना दो या तिगना दो, उनको तो यहाँ पे कवर किया ही नहीं जा रहा है ना, तो उनको और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर हो रही हैं। ये बात क्लियर हुई। तो पहली प्रॉब्लम यहाँ पर राइटर ने मेंशन करी। अब राइटर बात करती हैं एक्सक्लूजन प्रॉब्लम के बारे में, यानी कि दूसरी इंपॉर्टेंट जो चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है कि देखो जो पॉपुलेशन है ना आज के समय पर, ये पॉपुलेशन मैंने आपको बताया कि 800 मिलियन लोगों को ये कवर करता है। 800 मिलियन लोगों को ये national food security act cover कर रहा है, इनको अनाज प्रोवाइड करवा रहा है। लेकिन पता है जो पॉपुलेशन कवर की जा रही है ये किस डेटा के बेसिस पर की जा रही है? ये 2013 वाला, सॉरी 2011 वाला सेंसस के बेसिस पर की जा रही है। आपको पता होगा 2011 के अंदर जो जनगणना हुई थी ना, उसमें जो हमारे पास में पॉपुलेशन को लेकर जो डेटा था उसी के अकॉर्डिंग आज भी यहाँ पर पॉपुलेशन को कवर किया जा रहा है। तो क्या 2011 से 2022 में आ गए कोई चेंज नहीं हुआ? यहाँ पर 10 साल हो गए हैं, 10 साल के अंदर कितना बड़ा बदलाव होगा पॉपुलेशन के अंदर। तो अभी भी काफ़ी सारी जनसंख्या ऐसी होगी जिनको इस एक्ट के अंदर कवर नहीं किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर पॉपुलेशन को काउंट करने का तरीका ही गलत है, क्योंकि आपने 2011 वाली जनगणना का इस्तेमाल किया है, उसके बेसिस पर आज भी आप यहाँ पर ये राशन दे रहे हो। तो ये चीज़ यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाती है, इसकी वजह से बहुत सारे लोग छूट जाते हैं। 2011 का सेंसस और आज की पॉपुलेशन में एक बहुत बड़ा फ़र्क है, ये बात यहाँ पर राइटर ने मेंशन करी है, ठीक है ना। उसके बाद में आप देखोगे सरकार का जो यहाँ पर मतलब काम है, सरकार ने कोई इसको लेकर प्रॉपर काम किया नहीं, ये 2011 की जनगणना के बेसिस पर चल रहे थे और ये मुद्दा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुँचता है और सुप्रीम कोर्ट इस मुद्दे की सुनवाई भी करता है और सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन किया, लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो सुप्रीम कोर्ट के पास में ये केस पहुँचता है, इस सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन जाती है 2020 में और वो पिटीशन के तहत यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने उस पर्टिकुलर केस को देखा और केस को देखने के बाद में क्या किया, 21 जुलाई 2022 को कोर्ट भी अग्री कर गया। उन्होंने ये बोला कि हाँ बिल्कुल सही बात है, ये जो पिटीशन है ये बिल्कुल जेन्युइन है, क्योंकि आपका जो कवरेज है वो 2011 का है, 2011 के जनगणना के हिसाब से आप लोगों को राशन दे रहे हो और ये कहीं ना कहीं अभी के समय पर बहुत बड़ा चेंज हो चुका होगा, तो कहीं ना कहीं जो प्रॉब्लम है जेन्युइन है, जस्टिफाइड है, इसके ऊपर काम करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने हमारी सरकार को एक डायरेक्शन दिया, सरकार से बोला भी, क्या बोला कि आप एक ऐसा फॉर्मूला लेकर आओ या कोई एक अप्रोप्रिएट पॉलिसी लेकर आओ या कोई ऐसी स्कीम लेकर आओ कि जिन लोगों को बेनिफिट नहीं मिल रहा है इस एनएफएसए के अंदर में उनको भी कवर किया जा सके, है ना। ऐसा ना हो कि केवल 2011 वाले सेंसस वाले लोगों तक ही ये सीमित रहे, जो बाकी पॉपुलेशन बड़ी है ना उन लोगों को भी तो कवर करना चाहिए। तो जो सिटीजन्स हैं जिनको एनएफएसए एक्ट के तहत फ़ायदा मिल रहा है, चलो बहुत बढ़िया बात है, 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग मिल रहा है, ठीक है, लेकिन उसके अलावा जो यहाँ पे संख्या बड़ी होगी उनको भी आपको देखना होगा। उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप क्या कर सकते हो, प्रोजेक्शन ऑफ पॉपुलेशन इंक्रीज का इस्तेमाल कर सकते हो। एक अंदाज़ा यहाँ पर लगाकर हम लोग इस इशू को सॉल्व कर सकते हैं कि हाँ अंदाज़ा इतनी पॉपुलेशन यहाँ पर इंक्रीज़ हुई होगी, एक प्रोजेक्शन कर कर। अब अंदाज़ा ऐसा नहीं, एक डेटा लिया जाएगा प्रॉपरली, क्योंकि जितनी भी यहाँ पर लोगों के जन्म हो रहे हैं, मृत्यु हो रही है, वो सब रजिस्टर हो रहा है रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के पास में, तो वहाँ से डेटा का इस्तेमाल किया जा सकता है। वहाँ से डेटा का इस्तेमाल करके एक अंदाज़ा लगाकर हम लोग क्या कर सकते हैं, लोगों को कवर कर सकते हैं इसके अंदर में। लेकिन क्या हुआ, सरकार ने इस पर्टिकुलर इशू के ऊपर लगातार डिले किया, डिले रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा गवर्नमेंट का, जिसकी चक्कर में ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2011 के सेंसस पर ही काम कर रहा है अभी तक, कोई कदम अलग से उठाया नहीं गया। वही बात राइटर बोलती हैं कि भैया अब इस एक्ट के अंदर एक अमेंडमेंट की ज़रूरत है, एक बदलाव की ज़रूरत है। इस नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर चेंजेस ये कर दो कि बाकी सारी पॉपुलेशन को भी कवर किया जाए। अब यहाँ पर राइटर ने मेंशन किया कि सरकार ने एक ना सुनी किसी की, और यहाँ पे क्या हुआ, जो कोर्ट के सजेशन है इसको भी यहाँ पर साइड में कर दिया। हो ये सकता था कि हम लोग पॉपुलेशन का डेटा जो है वो यूज़ कर सकते हैं, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के पास में सारा जितना बर्थ हो रहा है, जितना जन्म हो रहा है, जितनी मौतें हो रही हैं, वो सारा का सारा डेटा वहाँ पर है, वहाँ का डेटा इस्तेमाल कर सकते थे, जिससे एक प्रोजेक्शन लगाया जा सकता था कि हाँ भाई कितने लोग हैं, कितनी पॉपुलेशन है, कितनी एज है और किस बेसिस पर हम राशन प्रोवाइड करवा सकते हैं, उनको एक अंदाज़ा लगाया जा सकता था। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे ना तो कोर्ट की साइड से तो बेसिकली डायरेक्शन आया, बट यहाँ पर आप कह सकते हो कोई भी वैसा जो सोल्यूशन है वो सरकार की साइड से उठाया नहीं गया। फिर उसके बाद में मैंने जैसे बोला कि सरकार ने ये सारी की जो सारी चीज़ें हैं उनको साइड में कर दिया और जो वो कवरेज है वो वैसा का वैसा ही आज के समय पर चल रहा है। और ये बेसिकली कहीं ना कहीं एक बहुत ज़्यादा डिबेटेड इशू बन गया, इसके ऊपर डिबेट काफ़ी सारी जगह पर होने लगी। होने ये लगी, एक पॉइंट और है, मैंने आपको क्या बताया था अभी थोड़ी देर पहले जब नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट पढ़ाया था, इसी वजह से मैंने आपको बेसिक्स पढ़ाए। मैंने स्टार्टिंग में ये बताया कि ये जो एक्ट है ये कहीं ना कहीं 50% अर्बन पॉपुलेशन को शहर वाले लोगों को कवर करता है और 75% 75% हमारे गांव वाले यानी रूरल पॉपुलेशन को कवर करता है।
इसके ऊपर भैया डिबेट छिड़ी हुई है बहुत लंबे समय से। डिबेट ये छिड़ी हुई है कि आपने 50 परसेंट अर्बन पॉपुलेशन कवर कर लिया, बची 50 परसेंट, आपने पिछहत्तर परसेंट गाँव वाले लोगों को कवर कर लिया, बची 25 परसेंट, तो इनको क्यों नहीं कवर कर लिया? नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को आप इस लेवल से बजाय आप यूनिवर्सल लेवल पर क्यों नहीं इंप्लीमेंट कर देते? इसको यूनिवर्सल बना दो, सभी लोगों को यहाँ पर इस एक्ट के अंदर कवर किया जाए। ये यहाँ पर बोला जा रहा है राइटर के थ्रू कि इसको लेकर काफ़ी डिबेट भी हुई है और ऐसा काम यहाँ पर करना भी चाहिए। लेकिन हुआ क्या है, कुछ भी यहाँ पर नहीं देखने को मिला। सरकार ने यहाँ पर इन चीज़ों के ऊपर भी नहीं सुना, इन चीज़ों के ऊपर भी कोई भी ध्यान नहीं दिया। तो मतलब जैसा स्कूल जाने वाला बच्चा होता है ना, वैसे आर्गूमेंट यहाँ पर सरकार के हैं, ऐसा यहाँ पर राइटर मेंशन करती हैं। इनका यहाँ पर कहना यह है कि देखो बहुत सारी इंडिपेंडेंट रिपोर्ट्स हैं, बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स देखने को मिलेंगी जो कि ये बताती हैं कि इंडिया के अंदर जो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी है ना वो लगातार बढ़ती जा रही है। आधे लोगों के पास में पैसा बहुत सारा है और आधे लोगों के पास में पैसा बिल्कुल है ही नहीं। और ऐसा नहीं मैंने आधे लोग बोल दिया, बहुत कम लोगों के पास में जिसमें पैसा भरपूर मात्रा में रखा हुआ है और बहुत दबा के पैसा उन्होंने कमाया है, बहुत सारा पैसा उन्होंने रखा हुआ है, बाकी पॉपुलेशन के पास में पैसा है ही नहीं। इकोनॉमिक इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा इंडिया के अंदर देखने को मिलती है। इसको लेकर बहुत सारे रिपोर्ट्स ऑलरेडी पब्लिश हो चुकी हैं। इसके रिस्पॉन्स में सरकार को करना तो पड़ेगा कुछ ना कुछ काम, तो सरकार ने कुछ यहाँ पर किया नहीं। इनफैक्ट एक काम ये किया कि जितना भी ब्लेम केंद्र सरकार में पड़ रहा था वो ब्लेम उठाकर डाल दिया राज्य सरकार के ऊपर। तो राइटर यहाँ पर मेंशन करती हैं कि जो भी ब्लेम आया वो ब्लेम डाल दिया गया राज्य सरकार के ऊपर। लेकिन इसके लिए स्टेट जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है। हालांकि यहाँ पर राज्य की जिम्मेदारी है कि जो भी लोग हैं उनको आइडेंटिफाई करना इस राशन कार्ड के लिए, लेकिन जैसे यहाँ पर उनको नंबर दिया जाता है वैसे ही वो जो व्यक्ति है ना राशन कार्ड मिलने के बाद में वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में कवर किया जाता है। तो स्टेट्स की यहाँ पर कोई ऐसी बात देखने को मिलती नहीं है, स्टेट्स की जिम्मेदारी आती नहीं है, यहाँ पर केंद्र सरकार की एक मेन जिम्मेदारी आती है। तो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी जब ये है नहीं तो स्टेट के ऊपर ब्लेम क्यों डालना, जबकि स्टेट अपने पार्ट से भी कुछ ना कुछ कर रहे हैं। राइटर का कहना यह है कि आप देखो कुछ राज्य जैसे कि छत्तीसगढ़ हो गया, उसके बाद में उड़ीसा हो गया, इन्होंने अपनी तरह से अपनी तरफ से कुछ ना कुछ ऐड किया है, एक एस्टिमेशन अपनी तरफ से ऐड कर करके काफ़ी लोगों को बढ़ाकर यहाँ पे काम किया है। जैसे अगर मैंने बोला 800 मिलियन लोगों को नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट ने कवर किया, तो इसमें एक्स्ट्रा 90 मिलियन लोगों को भी कवर किया गया है, लेकिन वो राज्य सरकारों ने अपनी साइड से जितना हो सकता है उसके बेसिस पर काम किया, अलग से लोगों को यहाँ पर सपोर्ट किया है, उनको यहाँ पर ये राशन जो है वो प्रोवाइड करवाया है। तो वो बात यहाँ बोलेगी। तो सरकार का, खासकर अगर राज्य सरकार का रिस्पांस आप देखोगे तो बेहतर है, उनकी इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है नहीं, बट उन्होंने फिर भी अपनी साइड से काम किया, अलग से लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड करवाया। बात यहाँ पर आती है सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो सेंट्रल गवर्नमेंट को यहाँ पर इसके रिगार्डिंग काम करना चाहिए था। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पर काम डेफिनेटली अच्छा किया है। आप सबसे बड़ी बात देखोगे राशन डबल कर दिया गया था कोविड नाइन्टीन के समय पर, बहुत अच्छी बात थी। बट अब यहाँ पर करना ये होगा कि जो बचे कुछ लोग हैं उनको भी कवर करना होगा, जिनके पास में राशन कार्ड्स नहीं है उनको भी कवर करना होगा, ताकि उनको भी इस चीज़ का बेनिफिट मिले।
ठीक है ना। इससे यहाँ पर जो स्टोरेज की प्रॉब्लम है, जो आज के समय पर सरकार के ढेर सारे भंडार भरे पड़े हैं, है ना, स्टॉक रखने की जगह नहीं है, वो भी पूरा हो जाएगा, लोगों तक खाना भी खाना भी पहुँच जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई। और ये बोला गया कि देखो 2021 का जो सेंसस है वो आना था, बस कोविड की वजह से लेट हो चुका है। तो अब हम लोग यहाँ पर पॉपुलेशन को लेकर हमें एक डेटा देखना होगा और पॉपुलेशन का एक एस्टिमेशन, एक प्रोजेक्शन का इस्तेमाल करके सभी लोगों को कवर करने की कोशिश करनी पड़ेगी इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत। बात क्लियर हो गई। तो वो चीज़ यहाँ पर राइटर ने मेंशन करी है। तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या सोल्यूशंस हो सकते हैं, वो हमने यहाँ पर डिस्कस किया। ये था आज का हमारा पर्टिकुलर Editorial. तो ये था आर्टिकल्स, आर्टिकल्स हमने सारे के सारे कवर कर लिए हैं। आप स्टार्टिंग में देखोगे तो आप कहोगे कि पेज नंबर वन पर एक छोटा सा आर्टिकल रह गया है सर, ये वाला तमिलनाडु वाला है ना, ये यहाँ पर जो साइक्लोन है मेंडोस वाला, इसके बारे में। तो साइक्लोन के बारे में मैंने परसों ही पढ़ा दिया है, तो आपको करना क्या, आठ दिसंबर वाला वीडियो देख लेना, आठ दिसंबर वाला वीडियो ओपन करना, दस मिनट आगे बढ़ना, ये पूरा आर्टिकल आपको मिल जाएगा। साइक्लोन का कॉन्सेप्ट भी समझ में आ जाएगा, पूरी की पूरी ज्योग्राफी की, मतलब ज्योग्राफी का जो कॉन्सेप्ट है साइक्लोन का, वो मैंने आपको वहाँ पर समझा दिया है। चलो अब फटाफट प्रीलिम्स का सवाल देखते हैं। सवाल 2019 का ये था कि अगर भारत में करेंसी क्राइसिस देखने को मिलेगा तो इसके रिस्क को रिड्यूस करने के लिए क्या क्या चीज़ें जो कि कंट्रीब्यूट कर सकती हैं। तो इसका ऑप्शन ए और थ्री जो है ना, ये दोनों सही हैं, बीच वाला गलत है। सरकार अगर खर्च को बढ़ा देगी तो इससे यहाँ पर करेंसी क्राइसिस और बढ़ जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर आपको बी आंसर देखने को मिलेगा वन एंड थ्री, यानी कि अगर बाहर से पैसा आ रहा है तो वो ज़्यादा हेल्प रहेगा हमारे करेंसी क्राइसिस को, जो भी मुद्रा के अंदर परेशानियाँ आ रही हैं, है ना, उसको यहाँ पर उस रिस्क को टैकल करने में, उसको कम करने में वन और थ्री यहाँ पर जो फैक्टर्स है वो ज़्यादा हमारी मदद करेंगे, ठीक है ना। ये हिंदी में भी प्रश्न है तो इसको भी मैं डाल दूंगा PDF में, आप इसको देख सकते हो। नाउ मिलता है आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।